हाँ जी, गुड इवनिंग। तो कैपिटल बजटिंग, जिसके लिए आपका इंतजार था, कैपिटल बजटिंग और लीजिंग, तो वही कैपिटल बजटिंग लेकर आया हूँ मैं CMA Final के लिए। अ, सर तो कितने रिवीजन लेक्चर्स लगेंगे कैपिटल बजटिंग के लिए? टोटल दो। पहला जो अभी जो लेक्चर देख रहे हो उसमें बेसिक्स होगा, क्वेश्चंस एक भी क्वेश्चन मैंने बाहर का नहीं लिया है, सीएमए इंस्टीट्यूट का ही क्वेश्चन लिया है और उसका सॉल्यूशन भी मैंने सजेस्टेड से उठाया, ठीक है। तो टेंशन ही खत्म हो गया। तो पहले हम बेसिक्स पढ़ेंगे कैपिटल बजटिंग में, आज की क्लास वही होगी, और कल की क्लास में ऑलमोस्ट कल तो हो ही जाएगा, कल की क्लास में बचे हुए टॉपिक कर देंगे। सारे क्वेश्चंस कहाँ से रहेंगे? सारे क्वेश्चंस आपके सीएमए इंस्टीट्यूट के ही रहेंगे। क्वेश्चंस भी लिया है सीएमए इंस्टीट्यूट के, तो टेंशन वाली बात नहीं कि सीएमए इंस्टीट्यूट में, अ, अ, हमारा आई सीएमए इंस्टीट्यूट प्रेजेंटेशन कैसे करता है, तो वो मेरा प्रेजेंटेशन नहीं रहेगा, वो सीएमए इंस्टीट्यूट का ही प्रेजेंटेशन रहेगा। तो वो एक टेंशन खत्म हो गया कि यार सीए वाले कैसे प्रेजेंट करते हैं सीएमए में, उन्हीं के तरह से आपको करवाना। तो आज सैटरडे, आज कैपिटल बजटिंग रहेगा, कल भी कैपिटल बजटिंग का वीडियो डल जाएगा शाम तक। आज और कल में कैपिटल बजटिंग खत्म हो जाएगा और मंडे को लीजिंग खत्म हो जाएगा ऑलमोस्ट। तो मेरा जो, अ, टेंशन था कैपिटल बजटिंग और लीजिंग के पीछे, वो टेंशन खत्म हो जाएगा, ठीक है जी। तो स्टार्ट करें, बिल्कुल शुरू से ले चलूंगा, ठीक है। नो डाउट रिवीजन है, मैं जानता हूं, पर बिल्कुल बेसिक से समझ ले। इसमें मैं ये नहीं करवाऊंगा कि यार ये ये क्वेश्चन है, इसमें शुरू से सारे आखिर कैपिटल बजटिंग है क्या, बस आपको नोट्स का थोड़ा देखना पड़ेगा। यहाँ जो है मैंने किसी की कॉपी लेकर स्कैन करवा के समझा रहा हूँ, अ, आप चाहो तो इसके जो नोट्स है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ, तो वहां से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। फिर यहाँ बेसिक से यहाँ देख लोगे तो भी चल जाएगा। क्वेश्चंस का मैं आपको पीडीएफ दे दूंगा, जैसा बोलोगे मैं वैसे करूँगा। तो बात होती है कैपिटल बजटिंग की, नो डाउट इंपॉर्टेंट है कैपिटल बजटिंग, और 15 से 20 नंबर का आता है, 20 नंबर का तो आता है भाई, कई बार मैंने देखा। सर कैपिटल बजटिंग में हमें पढ़ना क्या है? तो कैपिटल बजटिंग में पहले बेसिक्स पढ़ना पड़ेगा। सर ये बेसिक्स वही वाला है कि जो हमने सीएमए इंटर में पढ़ा है? हाँ जी, पर अगर मैं ये बोलूं कि CMA इंटर में आपने ऑलरेडी बेसिक्स पढ़ रखा है, यहाँ जरूरत नहीं है, तो वो भी नहीं। वैसे भी मैं रिवीजन कर रहा हूँ, बेसिक्स मुझे रिवीजन करवाना ही पड़ेगा। दूसरा, मुझे रिप्लेसमेंट डिसीजन करवाना है, दिख नहीं रहा होगा तो भी आपको मैनेज करना पड़ेगा, मेरे पास कोई अल्टरनेटिव नहीं। रिप्लेसमेंट डिसीजन इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चंस आते हैं। उसके बाद यहां से CMA Final में ज्यादा क्वेश्चन आते हैं, लेकिन ये वाला पोर्शन इसके बिना हो नहीं सकता। और यहां से क्वेश्चन नहीं आते, मैं ये नहीं कह रहा हूं, यहां से भी क्वेश्चन आते हैं। मेरा एक उद्देश्य है कि भैया पूरा ही पढ़ लो ना यार, हम ये क्यों करें कि सेलेक्टेड ऐसा है। तो इसके बाद पढ़ना risk and uncertainty in capital budgeting, जिसके अंदर हम, अ, डिसीजन ट्री पढ़ेंगे, सर्टेनिटी इक्विवेलेंट पढ़ेंगे, रिस्क एडजस्टेड डिस्काउंटिंग रेट पढ़ेंगे, हिलर मॉडल पढ़ेंगे, बहुत सारी चीजें। ठीक सर, इस डिसीजन ट्री अलग से लिख दिया, हालांकि हम इसी में पढ़ लेंगे। उसके बाद इन्फ्लेशन इन कैपिटल बजटिंग पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। और मैंने लिखा, इसमें लिखा नहीं है पर आप लिख लीजिए। और इसके अलावा हमको सेंसिटिविटी एनालिसिस भी, तो बेस उठाने में टाइम लगता है, जो टाइम लगेगा वो बेसिक्स में लगता है, वो आप भी जानते हैं। और इसके क्वेश्चंस बनाएंगे। तो आज की क्लास में बस बेसिक्स ही करेंगे, टोटल दो क्लासेस में हो जाएगा, मुझे पूरी उम्मीद है। अब यार मैं जब रिवीजन करवा ही रहा हूं तो थोड़ा अच्छे से करवाऊं, और बाकी चीज सर बाकी एक ही क्लास में हाँ हो जाएगा। हाँ जी, बहुत सिंपल है, एक बार ये समझ में आ गया तो इनमें ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। स्टार्ट करें। चलो जी, कैपिटल बजटिंग है क्या? कैपिटल बजटिंग में हम ये डिसाइड करते थे कि हमको किसी प्रोजेक्ट में पैसा लगाना है तो उस प्रोजेक्ट में हमें पैसा लगाना भी चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि पैसा तो आज लगाना है और उससे जो पैसा मिलेगा वो तो फ्यूचर में मिलेगा, तो लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए अगर किसी एक प्रोजेक्ट में पैसा लगाना है। या तो फिर डिसीजन क्या होगा, एक से ज्यादा प्रोजेक्ट में पैसा लगाना है तो दोनों में से कोई किसी एक को सेलेक्ट करना, तो दोनों में से कौन सा एक प्रोजेक्ट अच्छा रहेगा। ठीक है, बिजनेस करने वाली बात है कि कौन सा बिजनेस करे कौन सा बिजनेस नहीं करे। It means ये जो इन्वेस्टमेंट प्रपोजल है, हाँ, शॉर्ट टर्म के लिए कि लॉन्ग टर्म के लिए? सर लॉन्ग टर्म। और लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट प्रपोजल को हमें क्या करना है, इवैल्यूएशन, पैसा कहाँ लगाना, लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए। और उस इवैल्यूएशन के लिए, उस डिसीजन मेकिंग के लिए जिस टेक्निक्स का यूज होता है उसका बोलते हैं कैपिटल बजटिंग।
अब कैपिटल बजटिंग मतलब प्रोजेक्ट में पैसा लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए, तो उसके लिए टोटल मिलाकर बड़ी सारी टेक्निक्स है। तो टोटल मिलाकर छह टेक्निक्स है, छह। जैसे गुडविल निकालते हैं ना, तो गुडविल के कैलकुलेशन के लिए एवरेज प्रॉफिट मेथड होता है और सुपर प्रॉफिट में, ऐसे ही प्रोजेक्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए या फिर दोनों में से कौन सा प्रोजेक्ट करना चाहिए, उसके लिए टोटल छह टेक्निक्स है और यही बेसिक्स है। इसमें से एक है payback period ARR, payback period ARR, और दूसरा है डिस्काउंटिंग कैश फ्लो टेक्निक्स, जिसपे एनपीवी है, डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड है, प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स है और इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न। हालाँकि नो डाउट, अ, कुछ बच्चे अगर सीएमए इंटर देख रहा है तो भी चल जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये सारी चीजें आपको सीएमए इंटर में भी पढ़ने को मिला है। तो अगर मैं कहूँ कैपिटल बजटिंग में इवैल्यूएशन की कितनी टेक्निक्स है, दो कैटेगरी में बांट दिया है। एक जिसमें हम कैश फ्लो को डिस्काउंटिंग नहीं करते हैं, it means time value of money ignore कर देते हैं, और इसमें time value of money consider करते हैं। तो ये वाले दो मेथड मैं ऐसा क्यों करवा रहा हूं मालूम है? क्योंकि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आता है कि कौन सी ऐसी टेक्निक्स है जिसमें time value of money ignore कर दिया जाता है। मैंने पढ़ा हुआ है आपका मल्टीपल चॉइस दो मेथड। सर ये याद या तो ऑटोमेटिक हो जाए, ठीक है। तो पहले कहां से स्टार्ट करेंगे हम? पे बैक पीरियड से स्टार्ट करेंगे। पहला, पहले मेथड का नाम लिखा पे बैक पीरियड। क्या होता है पे बैक पीरियड? आराम से सुनोगे मेरी बात, और मैं ये मान के चल रहा हूं कि यहां जो लिखा है वो आपको दिख रहा है। तो सुनोगे, मैं कोई फॉर्मूला नहीं लिखवाने जा रहा हूं, मैं सिंपल बात पूछ रहा हूं। प्रोजेक्ट ए और प्रोजेक्ट बी, प्रोजेक्ट ए में कितने का कितना पैसा लगाना है? एक लाख, और प्रोजेक्ट बी में कितना पैसा लगाना है? एक लाख बीस हजार। ठीक है सर। और हर साल पैसा आएगा, अगर मैं प्रोजेक्ट ए में लगाता हूं तो हर साल आएगा twenty five thousand, twenty five thousand, twenty five thousand, twenty five thousand, twenty five, कितने साल तक? पांच साल तक। तो और प्रोजेक्ट बी का आपको दिख ही रहा, तो बताइए कौन सा प्रोजेक्ट करना चाहिए, या फिर वो छोड़ो, किस प्रोजेक्ट में इसमें एक लाख रुपया लग रहा है ना, तो वो एक लाख रुपए कितने ईयर में रिकवर हो जाएगा, कितने साल में वापस मिल जाएगा? पच्चीस हजार जमा किया, फिर पच्चीस हजार, फिर पच्चीस हजार, बताओ एक लाख रुपए कितने साल में जमा हो जाएगा, कितने वर्षों में जमा हो जाएगा, और आंसर कितना जाएगा सर? चार साल में।
और बताइए एक लाख बीस हजार लग रहा तो एक लाख बीस हजार कितने ईयर्स में जमा हो जाएगा? सर तीन साल में। तो बताइए कौन सा प्रोजेक्ट करे? ये जो चार साल और तीन साल निकाला ना, इसी का नाम है पे बैक पीरियड। बस खत्म। अच्छा सर ये बात है, हाँ जी यही बात है। तो बताइए कौन सा प्रोजेक्ट करना चाहिए जिसमें पैसा हमें तीन साल में रिकवर हो जाए, जिसमें पैसा हमें चार साल में रिकवर हो जाए? सर जिसमें पैसा हमको जल्दी रिकवर हो जाएगा वो प्रोजेक्ट हमारे लिए अच्छा, अर्लियर is better. यहाँ तक ठीक। हमारा सीएमए इंस्टीट्यूट शॉर्टकट भी लगाता है, वो कहता आपने कैसे निकाला चार साल? सर पच्चीस प्लस पच्चीस हजार प्लस पच्चीस हजार प्लस पच्चीस हजार टोटल। सीएमए इंस्टीट्यूट कहता है भाई एक काम करो ना, एक लाख डिवाइडेड बाय पच्चीस हजार कर लीजिए, तो बताओ टोटल कितना साल? चार साल, बात खत्म। It means उन्होंने फॉर्मूला दिया है कि जितना लग रहा है डिवाइडेड बाय पच्चीस हजार, क्योंकि हर साल तो पच्चीस हजार ही आ रहा है, ठीक है। तो पे बैक पीरियड का फॉर्मूला दिया, initial investment divided by annual cash flow. तो प्रोजेक्ट ए में पैसा कितने साल में आ रहा है? चार साल, और इसमें कितने साल में आ रहा है? तीन साल। तो बताओ कौन सा करेंगे? प्रोजेक्ट बी करेंगे। क्यों? क्योंकि लोअर पे बैक पीरियड। ठीक है जी, कोई दिक्कत अभी तक पे बैक पीरियड में नहीं सर। मैं कह रहा हूं कि बहुत टाइम है अभी, आप टेंशन मत लो कि यार सर हमारा तो एक महीना ही बचा है एग्जाम को, बहुत टाइम है, आराम से कब कर लो। कैपिटल बजटिंग इंपॉर्टेंट है, कैपिटल बजटिंग आप भी जानते हैं। चले जी आगे, example number two, example number two. Project में पैसा कितना है? एक लाख रुपए लगाना है, हर साल कितना आएगा? Thirty two thousand. तो बताइए कितने ईयर में वसूल हो जाएगा? सर एक lakh divided by thirty two thousand, three point one two five years, three point one two five year. अगर मुझे मंथ में बताना होता तो मंथ में कैसे बताता? तो मंथ में हम ऐसे भी बता सकते हैं, three years and point one two five into twelve, one point five months. ऐसे भी आप बता सकते हो। सर ईयर्स में बताने में कोई गुनाह है क्या? कोई गुनाह नहीं है सर। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएगा और एमसीक्यूज में करवाऊंगा वो भी। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में अगर वो पूछेगा कि ये मंथ में दे देगा, टू मंथ थ्री मंथ, तो आपको तो मंथ में जवाब देना पड़ेगा ना। तो मंथ्स में कैसे कन्वर्ट करूंगा? तो ये जो फ्रैक्शन है इसको मल्टीप्लाई किससे कर देना, बारह से, तो मंथ आ जाएगा। पेबैक पीरियड में तो कोई दिक्कत नहीं। अब चलते हैं आगे।
एग्जाम्पल नंबर थ्री, प्रोजेक्ट में कितना पैसा लगाना है? एक लाख पच्चीस हजार। हर साल कितना कितना पैसा आएगा? पहले साल चालीस हजार, फिर तीस हजार, फिर तीस हजार, फिर पच्चीस हजार और फिर बीस हजार। अब क्या फॉर्मूला लगेगा? नहीं लगेगा। क्यों नहीं लगेगा? क्योंकि हर साल का अलग अलग है। कुछ बच्चों ने कहा था सर सबको जोड़ के डिवाइडेड बाय फाइव कर लो, एवरेज निकाल लो। नहीं भाई, पे बैक पीरियड में ये बताइए कि ये मैंने कब का कैश फ्लो दिया, फ्यूचर का। तो ये बता दीजिए जब मैं आपको दे ही रहा हूं तो कितने साल में पैसा रिकवर करना कोई बहुत ज्यादा मुश्किल तो है नहीं। और फॉर्मूला तो मैंने बताया, आपने तो वही कॉमन सेंस लगाया था। तो बताओ पहले साल में कितना आएगा? फोर्टी थाउजेंड, फिर कितना आएगा? थर्टी थाउजेंड, तो टोटल मिलाकर क्या हो गया सर? सत्तर हजार। फिर कितना आएगा? थर्टी, टोटल मिलाकर कितना हो गया? एक लाख और पच्चीस हजार। और सर चार साल में पैसा रिकवर हो जाएगा, बात खत्म। अब यहां फॉर्मूला नहीं लग सकता। फॉर्मूला कब लगेगा सर? जब हर साल का एक जैसा हो तभी फॉर्मूला लगेगा। ठीक है, इसके लिए टेबल बनाना होता है इस तरह से, year, cash flow, cumulative cash flow. Cumulative मतलब आपको समझते हो पिछले साल का मिलाकर। सपोज मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं, पहले साल चालीस हजार तो टोटल हमारे पास जमा कितना हो गया? फोर्टी थाउजेंड। फिर आया थर्टी थाउजेंड तो टोटल कितना जमा हो गया? सेवेंटी थाउजेंड। चालीस पहले से पहले साल आया, तीस हजार और आया तो सत्तर हजार हो गया। फिर जमा हुआ तीस हजार तो टोटल कितना हो गया? एक लाख। और हमारा प्रोजेक्ट में पैसा कितना लगा है? One lakh twenty five thousand. तो one lakh twenty five thousand के लिए और, और पच्चीस हजार चाहिए और फोर्थ ईयर में पच्चीस हजार ही आ रहा है, तो टोटल कितना हो गया? One lakh twenty five thousand. तो बताइए पे बैक पीरियड कितना आ गया? फोर इयर्स। ठीक है, ठीक है सर, बात समझ में आ गई। अच्छा एक क्वेश्चन और पूछ रहा हूं काम का। इस क्वेश्चन में जो हमने पिछला क्वेश्चन बनाया, ध्यान से समझना, बताओ पे बैक पीरियड की टोटल लाइफ कितना है? पांच साल। और पे बैक पीरियड कितना निकला? Three point one two five years. Question ये पूछा गया कि बताइए प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करें कि रिजेक्ट, जवाब क्या होगा? प्रोजेक्ट करना चाहिए कि प्रोजेक्ट नहीं करना चाहिए? हाँ जी सर, कुछ बच्चों का ये कहना सर पांच साल है, हमारा पैसा तो three point one two five years में रिकवर हो गया, तो उसके बाद जो पैसा बचा वो तो हमारा ही है ना यार, एक्स्ट्रा मिला वो तो, तो कर लेना चाहिए। नहीं नहीं, जब भी इस टाइप का क्वेश्चन बोलेगा आपको बताएगा स्टैंडर्ड पे बैक पीरियड।
मतलब हम कितने साल में पैसा रिकवर करना चाहते हैं। लाइफ पांच साल है, पांच साल रहने दो, जरूरी थोड़ी नहीं कि पांच साल में कमाएंगे। हम कितने साल में पैसा रिकवर करना चाहते हैं। अगर हमारा टारगेट है कि यार प्रोजेक्ट तभी करने का फायदा है जब पैसा तीन साल में रिकवर हो जाए, और यहां लग रहा है three point one two five years, मत कीजिए। हमें चाहिए तीन साल में पैसा, और तीन साल से ज्यादा में पैसा रिकवर होगा तो कोई मतलब नहीं है करने का। अगर स्टैंडर्ड पे बैक पीरियड होता चार साल, हमें चार साल में पैसा की रिकवरी चाहिए और three point one two five years में आ रही तो कर लेना चाहिए, बिल्कुल सिंपल, ठीक है। अगर ऐसा आएगा तो, तो पे बैक पीरियड की बात हमने थोड़ी बहुत समझा अभी तक कि यार अगर एक जैसा है तो फॉर्मूला लगा देंगे, अगर अलग अलग है तो टेबल बना देंगे। एक एग्जांपल और करते अच्छा हो। कितना लग रहा है? एक लाख बीस हजार। पहले साल आएगा चालीस हजार, फिर तीस हजार, फिर तीस हजार, फिर थर्टी फोर थाउजेंड, फिर ट्वेंटी थाउजेंड। बताइए पे बैक पीरियड क्या होगा? क्वेश्चन है, बताइए पे बैक पीरियड। मेरा पहला और सिंपल क्वेश्चन, टेबल बनाएंगे कि फॉर्मूला लगेगा? सर टेबल बनाएंगे। क्या हर साल का कैश फ्लो अलग अलग है? यस, तो टेबल ही बनाना पड़ेगा। अब टेबल बना रहे हैं हम लोग। बोलो पहले साल कितना आया? चालीस हजार। तो टोटल कितना जमा हो गया? चालीस हजार। फिर और कितना आया? तीस हजार। तो टोटल कितना जमा हो गया? सत्तर हजार। चालीस और तीस, तीस सत्तर। मुझे मेरा प्रोजेक्ट में कितना पैसा लगा? एक लाख बीस हजार। फिर कितना आया? तीस हजार। तो टोटल कितना हो गया? एक लाख रुपए हो चुका है, एक लाख रुपए हो चुका है। और कितना चाहिए? बीस हजार और चाहिए। पर जब मैं पूरा चौथे साल काम कर रहा हूं तो थर्टी फोर थाउजेंड आ रहा। तो बताइए पे बैक पीरियड क्या होगा? सिंपल सा क्वेश्चन है। जब हमने तीन साल काम किया, तीन साल, तो टोटल कितना पैसा आ चुका है? एक लाख। जब हम पूरा फोर्थ ईयर काम कर रहे हैं तो टोटल आ रहा है थर्टी फोर थाउजेंड। पर हमें थर्टी फोर थाउजेंड नहीं, हमें तो थोड़े ही दिन काम करना, हमें तो ट्वेंटी थाउजेंड ही चाहिए। क्वेश्चन बड़ा सिंपल है। नो डाउट तीन साल तो लगेगा लगेगा, चौथा साल पूरा नहीं लगेगा, क्योंकि पूरा चौथा साल काम करेंगे तो थर्टी फोर थाउजेंड आ रहा है, जबकि हमें कितना चाहिए? बीस हजार। तो बीस हजार के लिए बताइए कितना साल लगेगा? एक साल या उससे कम? उससे कम, उससे कम तो कितना? ठीक, तो नॉर्मल है, यूनिटरी मेथड से कर सकते हैं, पर मैंने यहाँ फॉर्मूला करवा रखा था आपको। फॉर्मूला नहीं, कॉमन सेंस है, वो कैसे करवा रखा वो मैं आपको बता रहा हूँ।
कम से कम कितना साल लगेगा? तीन साल। यहाँ ईयर्स है, आईआरआर में काम आएगा सुनना, यहाँ ईयर्स है, ईयर्स, तो ऊपर भी मैंने लिखा वन, एक साल ईयर है तो एक साल में कितना आ रहा है? थर्टी फोर थाउजेंड। तो मुझे और कितना चाहिए? ट्वेंटी थाउजेंड और चाहिए। और कितना चाहिए? मुझे चाहिए और ट्वेंटी थाउजेंड। तो बस कर लिया तो आंसर आ गया three point five eight eight years. Month में निकालना तो मंथ में तो निकाल ही सकते, ठीक है। तो ये वाला जो है ना, ये वाला पार्ट ये इंपॉर्टेंट है, ये समझ में नहीं आता एक्चुअली बच्चों के। याद रखना, अगर यहाँ ईयर में है तो ऊपर मैं ईयर ही लिखूंगा, बस इतना मैं जानता हूं। और ऐसा क्यों है? और भी तरीके हैं, तरीके बहुत सारे हैं सर, तरीके बहुत सारे हैं, पर इसका यूज मुझे आईआरआर में करवाना, इसलिए मैंने ऐसे करवा। आईआरआर रिवीजन हो रहा तो आईआरआर तो समझता ही होगा आप लोगों को। चले आगे। तो सर पेबैक पीरियड पूरी तरह से खत्म है कि यस खत्म। तो पेबैक पीरियड टाइम है कि हमारा पैसा कितने साल में रिकवर हुआ। दो कैलकुलेशन के दो तरीके, कंडीशन अगर हर साल इक्वल अमाउंट हो तो फॉर्मूला लगा देंगे, अगर हर साल इक्वल अमाउंट नहीं है तो टेबल बना लेंगे। और डिसीजन कैसे कैसे लेंगे? अर्लियर is better, मतलब lower payback period accepted, lower payback period is better. ठीक है, यहां तक ठीक है, यहां तक कोई समस्या सर? यहां तक कोई समस्या नहीं। अब समस्या क्या है सुनोगे, समस्या सुनो। समस्या ये थी कि जो मैं क्वेश्चन आपको देता था उसमें शब्द लिखा रहता था कैश फ्लोस, कैश फ्लोस। तो कैश फ्लो का मतलब क्या होता था? सेल्स होता था। मान लो यार मैं कोई बिजनेस कर रहा हूं तो बिजनेस कर रहा हूं तो मैं कुछ प्रोडक्ट बेचता हूं, तो बेचता हूं, जो बेचता हूं उससे जो पैसा आता है वो होता है कि बेचने पे जो पैसा आया उसमें से एक्सपेंसेस वगैरह सब काट के, टैक्स भी काट के जो नेट पैसा बचा उस वो होता है कैश फ्लो। कैश फ्लो का मतलब क्या होता है? कैश फ्लो का मतलब होता है cash flow after tax, cash flow after tax मतलब माल बेचकर सारे वेरिएबल कॉस्ट, फिक्स कॉस्ट, सारे कैश एक्सपेंसेस माइनस करके, सारे कैश एक्सपेंसेस माइनस करके, टैक्स माइनस करके जो पैसा बचा उसका नाम है कैश फ्लो आफ्टर टैक्स। ठीक है सर, तो कभी-कभी ना यार कैश फ्लो आफ्टर टैक्स दे देता है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं दिया होता है तो कैलकुलेशन तो करना पड़ेगा सर। तो वो कैसे करते हैं, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हर क्वेश्चन में काम आएगा, चाहे आप रिप्लेसमेंट के क्वेश्चन कर रहे हो, चाहे आप कोई भी क्वेश्चन कर रहे हो। तो कैश फ्लो आफ्टर टैक्स कैसे निकाला जाता है?
तो सुनो, जितना भी माल बेचोगे सेल्स में से माइनस कर दोगे वेरिएबल कॉस्ट। तो कॉस्ट में एक्सपर्ट लोग बैठे हुए मेरे सामने, सीएमए इंस्टीट्यूट है, मतलब कॉस्ट के एक्सपर्ट लोग हैं। तो सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट माइनस करोगे तो क्या आएगा? कंट्रीब्यूशन। और कंट्रीब्यूशन से फिक्स कॉस्ट माइनस करना, डेप्रिसिएशन माइनस नहीं करते हैं। क्यों माइनस नहीं करती? एक डेप्रिसिएशन मैंने कहा था कि वही खर्चे माइनस करते हैं जो कैश में हो रहे हैं, कैश एक्सपेंसेस, इसलिए डेप्रिसिएशन माइनस नहीं करें। डेप्रिसिएशन खर्चा होता ही नहीं तो माइनस, पैसा थोड़ी ना कहीं जा रहा है तो माइनस नहीं करें। तो अब जो आएगा, क्योंकि डेप्रिसिएशन माइनस नहीं कर रहा है, वेरिएबल कॉस्ट भी माइनस कर दी, फिक्स कॉस्ट भी, तो इसको मैं प्रॉफिट बिफोर टैक्स नहीं बोलूँगा। अगर डेप्रिसिएशन भी माइनस करते तो नाम होता प्रॉफिट बिफोर टैक्स। इसको बोल रहा हूँ मैं cash flow before tax. Cash flow before tax का मतलब क्या होता है sir? Cash flow before tax का मतलब माल बेचकर सारे एक्सपेंसेस माइनस कर चुके हैं सिवाय डेप्रिसिएशन के। इसमें से अभी डेप्रिसिएशन माइनस नहीं हुआ और टैक्स माइनस नहीं हुआ, उसका नाम है कैश फ्लो बिफोर टैक्स। मान लो कैश फ्लो बिफोर टैक्स आ गया वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, हालाँकि डेप्रिसिएशन माइनस नहीं है किया, पर डेप्रिसिएशन लिखा मैंने थर्टी थाउजेंड और टैक्स का रेट लिखा थर्टी परसेंट। ठीक है, अब सवाल ये है, क्या इसका नाम क्या है जो निकाला था? इसका नाम था sir cash flow before tax. तो सवाल ये था कि हमको इसमें से डेप्रिसिएशन माइनस करना है कि माइनस नहीं करना है। आंसर है माइनस नहीं करना है। क्यों नहीं करना सर? क्योंकि वो कैश एक्सपेंसेस नहीं होते। बिल्कुल सही। टैक्स माइनस करना है कि नहीं सर? करना है टैक्स माइनस। ठीक है, तो टैक्स माइनस कर लेते हैं, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। माइनस क्या करेंगे? टैक्स। बताओ टैक्स कितना सर? थर्टी परसेंट। किसका थर्टी परसेंट सर? एक लाख बीस हजार का नहीं निकाल सकते। इनकम टैक्स वाला बोलता है भैया टैक्स आप एक लाख बीस हजार पे नहीं निकाल सकते। टैक्स कभी भी किस पे निकलता? प्रॉफिट बिफोर टैक्स पे। तो आप तो गलत। It means मुझे टैक्स का अमाउंट नहीं पता, इसलिए मुझे मजबूरी में क्या प्रॉफिट बिफोर टैक्स निकालना ही पड़ेगा, इसलिए क्योंकि टैक्स का अमाउंट निकालना है। तो इसमें से क्या मुझे डेप्रिसिएशन माइनस करना पड़ेगा? हाँ, मजबूरी है। एक लाख बीस हजार में से मुझे तीस हजार माइनस करना पड़ेगा। तो बोलो कितना बचा सर? नब्बे हजार बचा। अब इसका तीस परसेंट टैक्स निकालूँगा, नब्बे हजार इंटू तीस परसेंट।
Sir twenty seven thousand. अब चाहो तो मैं एक लाख बीस हजार में से ट्वेंटी सेवन थाउजेंड माइनस कर सकता हूँ। इंपॉर्टेंट, क्या डेप्रिसिएशन माइनस करना पड़ा? हाँ। क्यों करना पड़ा? क्योंकि टैक्स का अमाउंट। अब जब बेकार में माइनस किया था सिर्फ टैक्स का अमाउंट निकालने के लिए, तो वापस क्या करना पड़ेगा? प्लस तो करना ही पड़ेगा। वही चीज मैंने यहाँ करवा रखा। सीएफबीटी तक तो कोई दिक्कत नहीं है। माइनस डेप्रिसिएशन किया, क्यों? क्योंकि टैक्स का अमाउंट निकालना था, तो पैट निकाल लिया और वापस एड बैक क्या कर दिया मैंने? डेप्रिसिएशन। और इसका नाम क्या है? कैश फ्लो आफ्टर टैक्स। ठीक है, ठीक है सर। तो अब हमको सीएफएटी पर प्रैक्टिस करना पड़ेगा कि क्या है आखिर सी। तो चलो काम करते हैं, तैयार हो? सीएफबीटी दिया है, टैक्स दिया है, डेप्रिसिएशन दिया है और कॉस्ट ऑफ मशीन दिया है। तो सीएफबीटी दिया पांच लाख, पांच लाख लिखा, डेप्रिसिएशन पांच लाख का नहीं, पांच लाख का ट्वेंटी परसेंट मत कर देना। डेप्रिसिएशन किस पे निकाला जाता है? कॉस्ट ऑफ मशीन। तो मुझे तीन लाख का ट्वेंटी परसेंट करना पड़ेगा। यहाँ गलती हो सकती है आपसे जल्दबाजी में कि हम इसी का ट्वेंटी परसेंट करें, हमें तो तीन लाख का ट्वेंटी परसेंट। डेप्रिसिएशन माइनस क्यों करना पड़ा? क्योंकि टैक्स का अमाउंट निकालना है। तो वो जो आएगा उसका नाम क्या रहेगा? प्रॉफिट बिफोर टैक्स। माइनस क्या करेंगे? टैक्स, तो जो आएगा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। और जो जबरदस्ती डेप्रिसिएशन माइनस किया था वापस क्या करना पड़ेगा? प्लस। तो इसी का नाम रहेगा कैश फ्लो आफ्टर टैक्स। ठीक, कोई बहुत बड़ी चीज है क्या सर? बिल्कुल बड़ी चीज नहीं, बिल्कुल आसान चीज है। फिर से सीएफबीटी कितना दिया है? चार लाख। टैक्स का रेट है चालीस परसेंट, कॉस्ट ऑफ मशीन है एक लाख दस हजार, सैल्वेज वैल्यू है दस हजार। इस एग्जाम्पल को देने का पर्पस ये था कि आप डेप्रिसिएशन निकाल लीजिए, रेट नहीं दिया है डेप्रिसिएशन का, तो डेप्रिसिएशन कैसे निकालते? एक लाख दस हजार माइनस दस हजार डिवाइडेड बाय फाइव, तो डेप्रिसिएशन बीस हजार। उसके बाद तो सीएफएटी निकाल ही सकते हैं। ये सीएफएटी निकाल लिया। क्वेश्चन एग्जाम्पल देने का पर्पस क्या था कि डेप्रिसिएशन आप निकालना सीख। एग्जाम्पल नंबर थ्री, जहां मुझे लगेगा कि कोई पॉइंट आपको नोट करवाना है उस पर मैं फोकस करूंगा पढ़ाते वक्त, हम रिवीजन करवाते, रिवीजन ही चल रहा है। एग्जाम्पल नंबर थ्री, सीएफबीटी दिया है, ठीक है, टैक्स दिया thirty percent, cost of machine है एक लाख दस हजार, स्क्रैप वैल्यू है दस हजार, डेप्रिसिएशन है ट्वेंटी परसेंट पर एनम। कौन सा मेथड है? Straight line method. और सुनो, रेट दिया है, अगर रेट दिया है तो वैसे डब्ल्यूडीवी यूज करते हैं, पर एसएलएम बोल रखा तो एसएलएम यूज करें। तो अब डेप्रिसिएशन कैसे निकाला जाए, इंपॉर्टेंट है डेप्रिसिएशन कैसे निकाला जाए, बाकी तो वही है, अस्सी हजार लिया। अब डेप्रिसिएशन, कुछ बच्चे डेप्रिसिएशन ऐसे निकालते सर एक लाख दस हजार है मशीन का कॉस्ट, माइनस कर देंगे दस हजार और जो भी आएगा वो क्या कर देंगे ट्वेंटी परसेंट। भाई साहब ये गलत है, जब भी रेट दिया रहता है तो डेप्रिसिएशन निकालते समय स्क्रैप वैल्यू माइनस नहीं करते। क्यों नहीं करते? क्योंकि रेट ये बनाया ही जाता है स्क्रैप वैल्यू वगैरह सबको कंसीडर करते हुए। कसम खा लो, अगर डेप्रिसिएशन का रेट दिया है तो डेप्रिसिएशन निकालते समय कभी भी स्क्रैप वैल्यू माइनस नहीं करना, बस और कुछ था नहीं इसमें। तो उसके बाद तो सीएफएटी निकालोगे, कुछ स्पेशल नहीं था, वो एक एक पॉइंट डिस्कस करवा रहा हूं मैं कि क्या है। चले आगे, ठीक, ये वाला क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को मैंने क्यों करवाया होगा ये वाला एग्जाम, सीएफबीटी दिया, डेप्रिसिएशन दिया और टैक्स दिया, और मैं आपसे सीएफएटी चाहता था। तो उस समय कुछ बच्चों ने क्या किया था, जब मैं करवा रहा था क्लास, तो सीएफबीटी माइनस डेप्रिसिएशन वही पूरा फॉर्मेट बना रहा है। पहले डेप्रिसिएशन माइनस किया, फिर टैक्स माइनस किया, तो पैट निकाला, फिर डेप्रिसिएशन एड बैक किया। क्यों कर रहे हो भाई? डेप्रिसिएशन हम माइनस करते ही क्यों थे? क्योंकि सर टैक्स का अमाउंट नहीं दिया था। अब तो मैंने टैक्स का अमाउंट सीधा सीधा दे दिया ना यार, तो सीएफबीटी में से सीधा टैक्स माइनस कीजिए, खत्म। रटने के चक्कर में ना कॉन्सेप्ट उड़ा देते, तो इसलिए मैं बोल रहा हूं कि बस कॉन्सेप्ट पे ज्यादा फोकस करो, ठीक है सर। हाँ ये इंपॉर्टेंट, अब समझते हैं। कॉस्ट ऑफ मशीन कितना दिया है? दो लाख। क्या हम किसी प्रोजेक्ट में पैसा लगाते हैं तो हर साल एक जैसा सेल होता होगा कि हर साल दो लाख दो लाख दो लाख, कि हर साल अलग अलग भी हो सकता, अलग अलग भी हो सकता है। तो वही बता रहा है कि सीएफ सेल्स से तो नहीं देता आपको इंफॉर्मेशन, सीएफबीटी से देगा, कैश फ्लो बिफोर टैक्स। बोले यार पांच साल का प्रोजेक्शन है तो पहले साल अस्सी हजार होगा, फिर सेवेंटी फाइव, फिर सिक्सटी टू, फिर एटी नाइन, फिर सेवेंटी एट, और टैक्स का रेट कितना है पच्चीस परसेंट, और डेप्रिसिएशन का रेट है ट्वेंटी परसेंट। कौन सा मेथड है? डब्ल्यूडीवी, डब्ल्यूडीवी मेथड।
ठीक, तो अब हमें क्या निकालना, हमें निकालना CFBT, cash flow after tax. तो अब सबसे पहले हर साल का सीएफबीटी लिख लेंगे, अस्सी हजार, पचहत्तर हजार, sixty two, eighty nine and seventy five. अब सवाल है डेप्रिसिएशन कौन सा मेथड है, डब्ल्यू डी वी। तो सर डेप्रिसिएशन कैसे निकाला जाएगा, हर साल का प्रॉब्लम तो यही है ना यार, हर साल का डेप्रिसिएशन कैसे निकाला। और मैंने कैलकुलेटर सिखा रखा, दो तीन तरीके सिखा रखा है, पर यार दो तीन तरीके में ना कंफ्यूजन क्रिएट होता है कि कौन सा यूज करना है, एक ही मेथड से काम करें। तो डेप्रिसिएशन कैसे निकाला जाए, मशीन कितने का है, दो लाख है, डेप्रिसिएशन का रेट कितना है, ट्वेंटी परसेंट, ये पहले साल का डेप्रिसिएशन माइनस ट्वेंटी परसेंट, ये दूसरे साल का माइनस ट्वेंटी परसेंट, ये तीसरे साल का माइनस ट्वेंटी परसेंट, ये फोर्थ ईयर का और minus twenty percent fifth year का। इस तरह से डेप्रिसिएशन निकालोगे। दो लाख इंटू ट्वेंटी परसेंट चालीस हजार minus twenty percent thirty two thousand minus twenty percent, इस तरह से डेप्रिसिएशन निकल जाएगा। जैसे डेप्रिसिएशन निकलेगा तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स आ जाएगा, और प्रॉफिट बिफोर टैक्स निकलेगा तो टैक्स आ जाएगा। और टैक्स का अमाउंट कैसे निकालना मैंने आपको बताया हूँ, ये याद दिला रहा हूँ शॉर्टकट से कैसे, क्योंकि पच्चीस परसेंट सबका निकालना है, तो हम टैक्स का अमाउंट सीधा भी ऐसे भी लिख सकते थे, पॉइंट टू फाइव लिख दिए पहले इंटू क्या करोगे तो चालीस हजार, फिर इक्वल टू कर देना, ये निकल जाएगा, फोर्टी थ्री थाउजेंड लिख देना, फिर इक्वल टू कर देना, निकल जाएगा, फिर थर्टी सिक्स फोर हंड्रेड लिख देना, इक्वल टू कर देना, बस ऐसे करते जाना, समझा रहा हूँ। ये वाला निकालना तो पच्चीस परसेंट को पॉइंट टू फाइव लिखा इंटू चालीस हजार equal to ten thousand, forty three thousand equal to दस हज़ार सात सौ पचास, छत्तीस चार सौ इक्वल टू नौ हज़ार एक सौ, six eight five two zero equal to one seven one three zero, इस तरह से करोगे। हालांकि ये शॉर्टकट आपको दोनों पता है, पर फिर भी मैंने याद दिला दिया, जो मुझसे क्लास नहीं भी किया होगा तो उसको आता ही होगा, कोई नई बात। ठीक है सर, अब आगे सुनो। अब मैं प्रॉफिट आफ्टर टैक्स नहीं निकाल रहा हूं, क्यों नहीं, नहीं निकाल रहा हूं, क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं है। मुझे क्या चाहिए एक्चुअल में, मुझे चाहिए कैश फ्लो आफ्टर टैक्स।
तो कैश फ्लो आफ्टर टैक्स निकालने का एक और तरीका है ना, क्या मुझे सीएफबीटी मालूम है? हाँ। क्या मुझे टैक्स मालूम है? बोलो हाँ। तो सीएफबीटी में से सीधा टैक्स माइनस कर दो तो वन माइनस टू करोगे तो आंसर आ जाएगा। मतलब सर ये अस्सी हजार है और ये दस हजार है, तो अस्सी हजार में से दस हजार माइनस करोगे तो सीधा सत्तर हजार आ जाएगा, बात खत्म। या फिर जिसको मजा नहीं आ रहा वो वापस प्रॉफिट आफ्टर टैक्स निकाले और वापस डेप्रिसिएशन ऐड करोगे तो आंसर इतना ही आएगा। पर अगर हम सीधा सीएफबीटी में से टैक्स माइनस कर दे तो आंसर आ जाएगा सीधा सीधा, ठीक है। तो हम ऐसे कर लिया करें। अल्टरनेटिव जो मैंने पहले बताया वैसे भी कर सकते। तो सर वो बताया ही क्यों? क्योंकि उसका भी यूज कहीं ना कहीं पड़ सकता है, इसलिए बताया। ऐसे भी कर सकते हो, वन माइनस इसको वन ले लेना, सीएफबीटी को वन ले लेना और टैक्स को टू ले लेना, वन माइनस टू कर देना, ठीक है। सीएफएटी की जरूरत कहां पड़ती है? जब पेबैक पीरियड निकालोगे वहां जरूरत पड़ेगी। सर बहुत हो गया, एक आध क्वेश्चन करें कि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। कॉस्ट ऑफ मशीन है दो लाख पचास हजार, लाइफ है पांच साल, डेप्रिसिएशन है twenty percent per annum W D B, और मैंने सी एफ बी टी दिया हुआ है और टैक्स का रेट है थर्टी परसेंट। फिर से सी एफ बी टी निकालना। सर ये तो रिवीजन में क्यों करवा रहे हैं सर? कुछ राज है इसमें, इसी वजह से कुछ राज है, ठीक है सर। सी एफ बी टी लिख लिया हमने थर्टी थाउजेंड, यही उतार लिया, ठीक है। अब माइनस क्या करेंगे? डेप्रिसिएशन, और कितने का निकालोगे? दो लाख पचास हजार का कितना परसेंट? Twenty percent. तो सर दो लाख पचास हजार इंटू ट्वेंटी परसेंट, पचास हजार माइनस ट्वेंटी परसेंट, चालीस हजार, फिर बत्तीस हजार, फिर पच्चीस छह सौ, फिर बीस हजार। अब दिक्कत ये है, तीस हजार है मेरा कैश फ्लो बिफोर टैक्स, उसमें से माइनस करना है डेप्रिसिएशन। तो सर तीस हजार है आपका प्रॉफिट और उसमें से माइनस करना है हमको पचास हजार, तो सर लॉस हो गया ना बीस हजार। यस, यहां लॉस है प्रॉफिट बिफोर टैक्स, और बाकी जगह प्रॉफिट है, तो बाकी ईयर का दिक्कत नहीं है। प्रॉफिट हो रहा है तो टैक्स क्या होगा सर? प्रॉफिट हो रहा है तो हमको टैक्स देना पड़ेगा, लेकिन सवाल है लॉस हो रहा है तो क्या करोगे? और लॉस में क्या होता है? टैक्स सेविंग्स होता है। टैक्स सेविंग्स होता है। क्यों होता है ये मैं आपको ऑलरेडी करवा चुका हूं। ये मत बोलना कि टैक्स सेविंग्स कैसे होता है। तो याद करो मैंने ऐसे बोला था किसी और बिजनेस से मेरा प्रॉफिट होगा तो उससे इस लॉस को मैं सेट ऑफ कर सकता हूं, वो सब मैं करवा चुका हूं, यहां नहीं करवाऊंगा, टाइम ज्यादा लग जाएगा। तो बीस हजार पे मेरा टैक्स सेविंग्स होगा, तो बीस हजार का थर्टी परसेंट, छह हजार रुपए मेरा टैक्स सेविंग्स होगा। तो बताओ पहले साल मैंने ये तीस हजार ये तो कमाया कमाया, साथ में छह हजार भी तो कमाया, तो टोटल मेरा पहले साल का सीएफएटी आएगा छत्तीस हजार। ये इंपॉर्टेंट है ये वाला पार्ट।
समझ में नहीं आएगा तो मैसेज कर देना, पर ये वाला पार्ट इंपॉर्टेंट। तीस हजार तो कमाया ही कमाया और छह हजार और कमाया, तो टोटल कितना कमा लिया मैंने? छत्तीस। छह हजार किसका? टैक्स में, और बाकी तो फिर आपने कर दिया। ठीक, ठीक है सर। और सुनो, मैंने इसमें पे बैक पीरियड भी मांगा। अब, अब अच्छा है, बोलो कितना पैसा जा रहा है? दो लाख पचास हजार। पे बैक पीरियड, पे बैक पीरियड में किसको यूज करते हैं? कैश फ्लो आफ्टर टैक्स को। तो चलो पे बैक पीरियड तो हमको आता निकालना। कितना पैसा रिकवर करना है सर? दो लाख पचास। पहले साल कितना आएगा? छत्तीस हजार, तो छत्तीस हजार हो गया। फिर सेवेंटी सिक्स फोर हंड्रेड, तो हर साल का अलग अलग है तो टेबल ही बनाएंगे, बस आपको ये वाला लेना प-, पड़ेगा फिगर, और इससे हम पे बैक पीरियड निकालेंगे, वो तो निकाल लोगे आप। आंसर कितना आ गया? Three point eight four. तो अभी तक ये बात समझ में आई हमारी पे बैक पीरियड क्या होता है, और पे बैक पीरियड में हम कैश फ्लो यूज करते हैं, तो कैश फ्लो में क्या यूज करते हैं? Cash flow after tax use. आगे चल रहा हूं और आगे बात आ रही है अकाउंटिंग रेट ऑफ रिटर्न। तो मुझे ऐसी टेक, मुझे करना क्या है यार, मुझे ये करना है, मुझे ये डिसाइड करना है कि मुझे प्रोजेक्ट में पैसा लगाना है कि नहीं लगाना है, या फिर दो में से कौन सा प्रोजेक्ट करना। तो पे बैक पीरियड से हमने ये सीखा कि यार जिसमें पैसा जल्दी रिकवर हो जाता है वो प्रोजेक्ट हमारे लिए अच्छा है। अब दिक्कत क्या है, समस्या क्या है? समस्या है कि इस क्वेश्चन को देखना अच्छे से, ए और बी, इसमें कितना पैसा लग रहा है इस प्रोजेक्ट। अब, अब सोच समझ के जवाब देना, सोच समझ के जवाब देना। इसमें कितना पैसा लग रहा है? एक लाख, और इसमें भी एक लाख रुपए ही लग रहा है। ठीक है, मैं आपसे क्या पूछने वाला हूं, मैं आपसे ये पूछने वाला हूं कि दोनों में से किस प्रोजेक्ट को करना चाहिए। जिसमें एक लाख रुपए लग रहा उसमें पहले साल आएगा चालीस हजार, फिर आएगा चालीस हजार, फिर आएगा दस हजार, फिर चौथा साल और फिर पांचवा साल अस्सी हजार और नब्बे हजार। तो उस हिसाब से इसमें हमें एक लाख रुपए कितने ईयर में रिकवर हो जाएगा? तीन साल में। और तीन साल के बाद प्रोजेक्ट इस टाइप का है कि चौथे साल ज्यादा पैसा आ रहा और पांचवें साल भी ज्यादा आ रहा, पर वो हमारे काम का नहीं है क्योंकि पैसा तीन साल में रिकवर हो गया। अब प्रोजेक्ट बी की बात करो, पहले साल पचास फिर पचास, तो बोलो कितने साल में रिकवर हो गया? दो साल में। उसके बाद कम दस हजार, फिर सिर्फ पांच हजार, फिर सिर्फ दो हजार। कौन सा प्रोजेक्ट करना चाहिए, ए या बी?
सर अगर पे बैक पीरियड की बात करो जी, अगर पे बैक पीरियड की बात करें हम तो यार प्रोजेक्ट बी कर लेना चाहिए। लेकिन सच्चाई ये है कि पे बैक पीरियड में समस्या है। समस्या ये है कि वो बाद के कैश फ्लो को इग्नोर कर देता है। देखो ना यार, यहाँ ज्यादा पैसा आ रहा है ज्यादा, और यहाँ तो बहुत कम पैसा आ रहा है, पर वो इसको इग्नोर कर रहा है और उस हिसाब से हमको ल-, ल-, लग रहा है कि बी खरीदना चाहिए, पर एक्चुअल में ए में तो ज्यादा पैसा आ रहा ना यार। ये प्रॉब्लम था पे बैक पीरियड। तो अब क्या हुआ उसके बाद और मेथड आई, उसके अकाउंटिंग रेट ऑफ रिटर्न या average rate of return, accounting rate of return या क्या बोल रहा हूं मैं, एवरेज, ए आर आर बोलते हैं जिसको, A R R. A R R में क्या खास बात थी, अकाउंटिंग रेट ऑफ, नाम क्या है, अकाउंटिंग। तो यार अकाउंटिंग बोलता है, अकाउंटिंग वो बोलता है यार आप कैश फ्लो पे फोकस मत करो, आप कैश फ्लो कैश फ्लो मत कीजिए, अकाउंटिंग प्रॉफिट को फोकस करता, प्रॉफिट पे फोकस करता। बोले हम सीएफएटी को तो यूज ही नहीं करते, सीएफएटी तो अकाउंटिंग में कुछ होता ही नहीं। बोलते हम जो यूज करेंगे वो यूज करेंगे profit after tax, profit after tax. और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, क्योंकि शब्द क्या है अकाउंटिंग, और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स के बाद डिसाइड करेंगे कि उसको देखकर हमें डिसाइड करना पड़ेगा कि हमको किस प्रोजेक्ट में पैसा लगाना है। सर कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब है दो प्रोजेक्ट है, ए और बी। इसमें एवरेज, भाई हर साल का प्रॉफिट अलग-अलग हो सकता है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। तो मैं कह रहा हूं इसमें भी एक लाख रुपए लग रहा है, इसमें भी एक लाख रुपए लग रहा है, इसमें एवरेज प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आ रहा है, एवरेज प्रॉफिट आफ्टर टैक्स बारह हजार, और इसमें आ रहा है एवरेज प्रॉफिट आफ्टर टैक्स पंद्रह हजार, और इसमें पैसा एक लाख बीस हजार लग रहा है। थोड़ा सा परसेंटेज अलग-अलग कर, अमाउंट अलग-अलग करूंगा ना तभी मजा आएगा। सर इसमें बारह हजार आ रहा है एक लाख रुपया लगाकर, average profit after tax, average समझ रहे हो ना, पांच साल का जोड़ लिया होगा, डिवाइडेड बाय फाइव कर लिया होगा, और इसमें एवरेज प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आ रहा है पंद्रह हजार पर कितना लगाकर एक लाख बीस हजार के। तो बता सकते हो परसेंटेज कितना कमा रहा है। तो अगर मैं कहूं बारह हजार डिवाइडेड बाय एक लाख इंटू हंड्रेड, तो सर यहां तो बारह परसेंट कमा रहा है, बिल्कुल सही, और fifteen thousand divided by one lakh twenty thousand into hundred, और सर यहां हम थोड़ा सा ज्यादा कमा रहे हैं, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट कमा रहे हैं। तो बताइए किस प्रोजेक्ट में पैसा लगाना चाहिए? सर प्रोजेक्ट बी में पैसा लगाना चाहिए क्योंकि ए आर आर ज्यादा है। That's it.
पेबैक पीरियड और एआरआर में अंतर क्या है? पेबैक पीरियड में हम C F A T use करते हैं, कैश फ्लो आफ्टर टैक्स, जबकि अकाउंटिंग रेट ऑफ रिटर्न में प्रॉफिट आफ्टर टैक्स यूज। देख लेते हैं। तो सिंपल सा फॉर्मूला है, कुछ नहीं है, एक फॉर्मूला है average profit after tax divided by initial investment. याद रखना अभी मैंने इनिशियल लिखवा रखा है, आगे मैं आपसे ये बताऊंगा कि आप चाहो तो इसको एवरेज इन्वेस्टमेंट के बेसिस पे भी कर सकते हैं, दोनों तरह से कर देना। इंस्टीट्यूट दोनों तरीके से करवा देता तो हम भी दोनों तरीके से कर लेंगे, और जो भी ज्यादा होगा उस प्रोजेक्ट को हम एक्सेप्ट कर लेंगे। जैसे ये कॉस्ट ऑफ मशीन है एक लाख पच्चीस हजार, लाइफ है पांच साल, सैल्वेज है पच्चीस हजार, डेप्रिसिएशन का मेथड है एस एल एम, और आपको सुनो सी एफ ए टी नहीं दिया, पैट दिया, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। तो सबसे पहले आपको ए आर आर निकालना, पे बैक पीरियड निकालना। याद रखना ए आर आर में किसका यूज होता है, पैट का, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। और पे बैक पीरियड में किसका यूज होता है, सी एफ ए टी। हाँ बोलो। हाँ, तो ए आर आर के लिए पैट चाहिए था, पैट दिया हुआ तो जुगाड़ हो जाएगा, पर पे बैक पीरियड के लिए हमें चाहिए सी एफ ए टी और दिया है पैट। याद करो हम कैसे करते थे सर, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स निकलता था ना, तो हम वापस क्या कर देते थे, डेप्रिसिएशन। तो यहां जो आता था वो आता था सी एफ ए टी, है ना यार। हाँ, तो पैट दिया है तो बस इसमें और क्या ऐड करना होगा, डेप्रिसिएशन ऐड करना होगा, तो सी एफ ए टी। तो पहले पैट ए आर आर निकाले, ये पैट दिया है डिवाइडेड बाय फाइव कर देना, तीस हजार प्लस चौबीस हजार plus forty five thousand plus sixty two thousand plus thirty two thousand divided by five, तो थर्टी एट सिक्स हंड्रेड आ गया। कितना लगाकर आ रहा थर्टी एट सिक्स हंड्रेड सर, ये आ रहा है एक लाख पच्चीस हजार लगा के परसेंटेज में आ गया thirty point eight eight percent, जिसको बोला जाता है ए आर आर। कुछ स्पेशल नहीं। और पे बैक पीरियड तो आपको आता है, डेप्रिसिएशन ऐड करना, तो ये पे बैक पीरियड आ जाएगा। इस मैटर पे मैं ज्यादा बात नहीं करूँ, बस आपको मैं ये समझाने की और कोशिश करूंगा कि ए आर आर चाहो तो आप दो तरीके से निकलते हैं, एक तो इनिशियल इन्वेस्टमेंट के बेसिस पे भी निकलता है और दूसरा एवरेज इन्वेस्टमेंट के बेसिस पे भी निकलता है। मतलब यार आपने नीचे क्या था सर, हमारा जो आ रहा था वो आ रहा था थर्टी एट सिक्स हंड्रेड, कितना लगाकर आ रहा था? एक लाख पच्चीस हजार, बिल्कुल सही। पर कुछ लोगों का ये कहना है भाई कि आप जो कमा रहे हो थर्टी एट सिक्स हंड्रेड, आपका यहाँ मशीन कितने की खरीदा था? एक पच्चीस, यहाँ नो डाउट आपने थर्टी एट सिक्स हंड्रेड कमाया, बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा। फिर मशीन की जो वैल्यू है वो तो डेप्रिशिएट हो रही है ना, तो फिर जो सेकेंड ईयर में थर्टी एट सिक्स हंड्रेड कमाओगे आप कैसे कह सकते हो कि वो एक लाख पच्चीस हजार रुपए कमा रहे हो, क्योंकि यहाँ जो इन्वेस्टमेंट है मशीनरी पे ये तो डेप्रिशिएट हो गया। तो इस तरह से जो कमा रहा है वो थर्टी एट सिक्स हंड्रेड हर साल का, वो तो यार डेप्रिशिएबल वैसे पे, और इसका अगर आप एवरेज करोगे, जो मैं करवा चुका हूं क्लास में, इसका एवरेज करोगे तो उस एवरेज पे लेना चाहिए आपको, ठीक है, बहुत ज्यादा डेरिवेशन पे नहीं जा। एवरेज कैसे निकालते? ओपनिंग प्लस, एक तो ये तरीका ऐसे भी निकालो, चाहो तो निकाल सकते हो, opening plus closing divided by two. Machine की आज की वैल्यू कितनी है? आज की सर, आज की वैल्यू एक लाख पच्चीस, एक लाख पच्चीस। बाद में कितना हो जाएगा जिसको बोलते हैं salvage, opening plus closing divided by two. तो सेल्वेज भी दिया होगा, और सेल्वेज देखो कितना दिया है इस क्वेश्चन में, सर सेल्वेज दिया है पच्चीस हजार, ये हो गया एक लाख पच्चीस हजार कौन सा वैल्यू है? ओपनिंग, और पच्चीस हजार कौन सा वैल्यू है? क्लोजिंग। तो एवरेज इन्वेस्टमेंट के बेसिस पे opening plus closing divided by two, तो एक लाख पच्चीस हजार प्लस पच्चीस हजार डिवाइडेड बाय टू, तो आंसर आएगा fifty one point four six. तो मुद्दे की बात यह है कि ए आर, ए आर आर अगर एग्जाम में निकालना है तो सर कौन से on the basis of average investment निकालेंगे या on the basis of initial investment निकालेंगे, दोनों से ही निकाल के आ जाना बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं, ठीक है। तो आगे कुछ करना कि आगे कुछ नहीं करना है। टोटल मिलाकर अभी तक हमने कितनी मेथड्स पढ़ा? दो, हाँ दो ही तो मेथड पढ़ा, जिसमें हमने बात किया पे बैक पीरियड की और बात किया ए आर आर का और बात किया सी एफ ए टी पे, और वो वाली मेथड्स पढ़ा जिसमें हम टाइम वैल्यू ऑफ मनी का यूज नहीं कर रहे। अब हम टोटल और कितनी मेथड्स पढ़ेंगे? चार, जिसमें टाइम वैल्यू ऑफ मनी का भी यूज हो। ठीक है जी, ठीक है सर, स्टार्ट करते हैं। चलो जी अब आगे चले। तो अब बात करेंगे टाइम वैल्यू ऑफ मनी, ऐसी मेथड जिसमें टाइम वैल्यू ऑफ मनी को यूज किया। उसमें सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट मेथड है नेट प्रेजेंट वैल्यू, जिसको बोलते हैं एनपीवी।
एनपीवी क्या है? NPV means excess of present value of cash inflow over present value of cash outflow. It means मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, बिल्कुल ध्यान से समझोगे दिक्कत नहीं होगी, बिल्कुल ध्यान से समझोगे। मैं स-, मैं ये मान रहा हूं कि आपको टाइम वैल्यू ऑफ मनी आता है, ठीक है। अगर मैं आपको पेबैक पीरियड नहीं पढ़ाया होता, मैं आपको एआरआर नहीं पढ़ाया होता, मैं एक आम आदमी की तरह आपसे पूछता कि आज प्रोजेक्ट ए में लगा रहे हो एक लाख बीस हजार और पहले साल आएगा चालीस हजार, फिर आएगा फोर्टी फाइव थाउजेंड, फिर आएगा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, फिर आएगा एटी थाउजेंड, फिर आएगा फिफ्टी फोर थाउजेंड। बताइए कि प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करे कि रिजेक्ट करे। आप नहीं जानते कि पेबैक पीरियड क्या होता है, आप नहीं जानते कि एआरआर क्या होता है और आपको एनपीवी भी नहीं मालूम। आप एक आम आदमी की तरह कैसे जवाब देते? आप इस तरह से जवाब देते कि सर आज पैसा जाएगा एक लाख बीस हजार, हाँ तो सर आएगा कितना, उसको जोड़ लेते हैं, forty thousand plus forty five thousand plus twenty five thousand plus eighty thousand plus fifty four thousand, सबको जोड़ लेते, इन सबको ऐड कर देते और माइनस क्या कर देते, एक लाख बीस हजार, आंसर आ जाता एक लाख चौबीस हजार। आप बोलते कि सर इसमें से एक लाख बीस हजार माइनस करने के बाद भी हमने कुछ बचा लिया, That's it. तो वही तो एनपीवी है, वही एनपीवी है और कुछ नहीं। बस अंतर क्या है कि आप बस टाइम वैल्यू ऑफ मनी को कंसीडर कर लीजिए। It means मैं आपसे ये बोल रहा हूं कि यार इसमें चालीस हजार, इसमें पैसा एक लाख बीस हजार कब जा रहा है आज, पर चालीस हजार कब आएगा फर्स्ट ईयर में, फोर्टी फाइव कब आएगा सेकेंड ईयर में, तो कंपैरिजन नहीं कर सकते ना। तो इसका मुझे क्या निकालना पड़ेगा, प्रेजेंट वैल्यू निकालना पड़ेगा और फिर इसी में से एक बीस माइनस, कुछ नहीं है, कॉमन सेंस लगाओ, वही एनपीवी। अच्छा सर, तो इन सब का क्या निकालना पड़ेगा मुझे, प्रेजेंट वैल्यू, और उसमें से माइनस करना पड़ेगा एक लाख बीस हजार। फिर देखेंगे कि किसमें कितना, और जितना आ रहा है प्रेजेंट वैल्यू निकाल के उसमें से एक बीस माइनस करने के बाद जो बचेगा उसका नाम है एनपीवी। बचेगा, अगर बच गया, पॉजिटिव भी हो सकता नेगेटिव भी, लेकिन प्रोजेक्ट तो तभी करेंगे जब बचेगा पैसा, मतलब एनपीवी पॉजिटिव रहेगा तो हम एक्सेप्ट करें। पर अगर बोलेगा कि दो प्रोजेक्ट है और दोनों में से कोई एक करना है, कोई एक करना है, तो जिसमें एनपीवी ज्यादा आएगा उसको हम एक्सेप्ट कर लेंगे। लॉजिक यही था। It means NPV का फॉर्मूला क्या हुआ सर? फॉर्मूला बिल्कुल सिंपल है, ये पैसा आने वाला है तो इसको कैश इनफ्लो बोलते हैं, ये पैसा जाने वाला तो इसको कैश आउटफ्लो बोलते हैं। बस यहां प्रेजेंट वैल्यू लेना पड़ेगा बस, और कुछ नहीं। पीवीसीआई माइनस।
और उसके लिए हालांकि एनपीवी का मैंने ढंग से कॉन्सेप्ट आपको करवा रखा, ढंग से करवा, ठीक है, लेकिन इसके अलावा आपको डिस्काउंटिंग किस रेट से करेंगे, तो डिस्काउंटिंग रेट भी दिया रहेगा, और डिस्काउंटिंग रेट कितना दिया है, दस परसेंट। और पूछ रहा है कि कौन सा प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करें। अगर क्वेश्चन में ये नहीं बताया है कि कौन सी मेथड लगाना है, पे बैक पीरियड लगाना है कि एआरआर लगाना है कि एनपीवी लगाना है, तो आंसर हमको किस हिसाब से देना पड़ेगा, एनपीवी के हिसाब से ही आंसर देना। मैं एनपीवी निकालना, तो क्या सबको प्रेजेंट वैल्यू निकालना आता है? तो करें, इसके दो तीन तरीके से प्रेजेंट कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि प्रेजेंटेशन कैसे होगा वो मैं बता दूंगा, पर आपके पास दो तीन मेथड है प्रेजेंटेशन। पहले कैसे करेंगे, दस परसेंट डिस्काउंटिंग रेट से काम करेंगे। पहला मेथड ये है, अल्टरनेटिव वन लिखा। पहले साल कितना आ रहा है, चालीस हजार, तो divided by one point one zero power one, तो forty five thousand divided by one point one zero power two, फिर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, फिर एटी थाउजेंड, फिर फिफ्टी फोर थाउजेंड, माइनस कितना करोगे, एक लाख बीस हजार, तो ये एनपीवी आ जाएगा। और इसका शॉर्टकट मैंने आपको क्या ऑलरेडी सिखाया है? यस सर, नहीं भी सिखाया होगा तो बताओगे क्या बता रहा हूँ। चालीस हजार divided by one point one zero equal to M plus, फिर फोर्टी फाइव थाउजेंड, फिर सुनो दो बार इक्वल टू एम प्लस, फिर सर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, फिर तीन बार इक्वल टू एम प्लस, बार बार डिवाइडेड मत कर देना वन पॉइंट, जरूरत ही नहीं। अच्छा सर ये बात है, यस अस्सी हजार, बोलो कितने बार इक्वल टू, एक दो तीन चार एम प्लस, और लास्ट में कितना है फिफ्टी फोर थाउजेंड, एक एक दो तीन चार और क्या है पाँच एम प्लस, और लास्ट में क्या करोगे एम आर सी, और माइनस कितना करोगे हम एक लाख बीस हजार। मैं क्या कहना चाहता हूँ सुनो, मैं कहना चाहता हूँ इसको स्टेप में मत सॉल्व करना, सीधा कैलकुलेटर में सॉल्व। एक बार करके देखिए क्या, चालीस हजार divided by one point one zero equal to M plus forty five thousand दो बार equal to M plus twenty five thousand, एक दो तीन एम प्लस अस्सी हजार, एक दो तीन चार एम प्लस और फिफ्टी फोर थाउजेंड, एक दो तीन चार पाँच M plus M R C minus एक लाख बीस, six zero five zero seven N P V आ गया। ऐसे ही प्रोजेक्ट बी का भी कर लोगे, उसका एनपीवी आ गया seven one four five zero. तो बताइए किसका एनपीवी ज्यादा है, प्रोजेक्ट बी का, तो हमें इस प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए।
दूसरा तरीका है कि आप कैसे करें, आप प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर लेते हुए करें, मतलब जिसको ये पसंद नहीं आता वो फैक्टर से मल्टीप्लाई करके भी काम कर सकता। और अगर क्वेश्चन में फैक्टर दे रखा है, टेबल दे रखा है या फैक्टर दे रखा है, क्वेश्चन के क्वेश्चन पेपर के पीछे दिया है, तो भाई साहब फैक्टर ही यूज करना, आप ऐसे यूज कर नहीं सकते, आपको प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर यूज करना पड़ेगा। It means पहले साल आ रहा है चालीस हजार, फिर फोर्टी फाइव, तो फैक्टर कैसे निकालते दस पर one divided by one point one zero. पहले साल का प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर है पॉइंट नाइन जीरो नाइन, फिर है eight two six, seven five one, इस तरह से काम करोगे तो इसमें भी आंसर एक्यूरेट तो नहीं आएगा पर ठीक है चल जाएगा। ये आ रहा six zero four nine nine, पर प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर दिया होगा क्वेश्चन पेपर के साथ तो आप ऐसे ही यूज करो, ऐसे नहीं कर सकते जो निकाल। ठीक है। तीसरा क्या तरीका, तीसरा अगर आपको प्रेजेंटेशन पसंद है और आपके पास टाइम है और आप चाहते हो कि आपका एक भी नंबर ना कटे, और तो फिर आप ऐसे भी कर सकते। ये टेबल का यूज मैं लीजिंग में भी करवाऊंगा, लीजिंग जो एक चैप्टर है ना आपका लीजिंग, उसमें भी यूज होने वाला। उसमें कैसे करते थे बेटे, कुछ नहीं, यहाँ ईयर आ जाएगा, यहाँ तो पर्टिकुलर से आएगा ईयर प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर। और हमारे पास कितनी मशीन है, दो, तो यहाँ जाएगा मशीन ए बी, यहाँ उसका amount present value, amount present value. Cash outflow सबसे पहले लिखेंगे, कैश आउटफ्लो, और यहाँ लिखेंगे कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट, पैसा कितना जा रहा है आज, एक लाख बीस हजार, और इसमें कितना जा रहा है, एक लाख पचास। और आज दस परसेंट, आज एक रुपया का वैल्यू, आज आज ही का तो है यार, तो आज का कोई फैक्टर थोड़ी निकलेगा, आज तो वन का वन ही रहेगा, तो एक लाख बीस हजार हो गया और ये एक लाख पचास हजार। फिर क्या लिखोगे, cash inflow C F A T one two three four five, और यहां लिख लेंगे प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर। अब प्रोजेक्ट ए का सी एफ ए टी यहां लिख लेंगे, प्रोजेक्ट बी का सी एफ ए टी यहां लिख लेंगे, और इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करके यहां लिख देंगे, इसको इसके, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करके यहां लिख देंगे, यहां जोड़ देंगे तो इसका नाम आ जाएगा टोटल ऑफ बी, या इसको बोल सकते हैं पी वी सी आई और इसको बोलते हैं पी वी सी ओ, और जो भी आंसर आ जाएगा वो एन पी वी जाएगा। आप ऐसे टेबल में भी कर सकते हैं, अब आपकी मर्जी आपको कैसे करना, डिपेंड करता है क्वेश्चन, क्वेश्चन जिस तरह से दिया होगा उस तरह से हम काम करें। ठीक है सर, तो एग्जाम्पल नंबर टू देखते कुछ स्पेशल है क्या। हाँ बोलो, प्रोजेक्ट में कितना पैसा लगा रहा है, चार लाख।
एनपीवी निकालना है, याद रखना, लेकिन हर साल अलग अलग नहीं है सर, हर साल एक जैसा है। एक लाख पच्चीस हजार, एक लाख पच्चीस हजार, एक लाख पच्चीस हजार, एक लाख पच्चीस हजार, एक लाख, इसको बोलते हैं एन्युटी। अगर एन्युटी है तो फिर हमारा पीवीसीआई माइनस पीवीसीओ, एनपीवी तो ऐसे निकलता है। शर्त बस याद रखना कि एक लाख पच्चीस हजार को मल्टीप्लाई कर देना प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर्स। ऐसा क्यों करते वो मैं आपको समझा चुका। One divided by one point one five निकलता कैसे है? One divide one point one five equal to equal to दो तीन चार पांच और G T three point three five two. और बहुत सारे बच्चों के कैलकुलेटर में जीटी नहीं होगा तो वो एम प्लस को यूज कर सकते। तो ये आ गया पीवीसीआई माइनस कर दोगे पीवीसीओ, तो ये आ गया मेरा एनपीवी नाइनटीन। ठीक है, अब बीच में एक चीज और आती है, वो आती है टर्मिनल वैल्यू। ओहो सर, इसकी जरूरत पड़ती है। सर इसकी जरूरत क्यों पड़ती है बताओ यार। देखो ऐसा होता है कि मैं किसी प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहा हूं, अब उस प्रोजेक्ट में जो पैसा लगा रहा हूं उससे जो भी प्रोडक्शन होगा उसको जो मैं बेचूंगा, जिस भी प्रोडक्ट को बेचूंगा, सब खर्चे काटने के बाद, टैक्स काटने के बाद जो पैसा मिलेगा उसको सीएफएटी बोलूंगा। हर साल उतना तो कमाऊंगा, लेकिन आज नहीं तो कल प्रोजेक्ट खत्म होगा। मान लो पांच साल का प्रोजेक्ट पांच साल में खत्म होगा, तो पांच साल बाद उसकी जो मशीनरी बचेगी, ऑपरेशनल बिजनेस ऑपरेट करने से जो पैसा आएगा वो तो आएगा ही आएगा, पर पांच साल बाद जब प्रोजेक्ट को टर्मिनेट कर दिया जाएगा तो उसकी जो मशीनरी बचेगी उसको भी तो बेचूंगा, और बेचने के बाद उससे भी तो पैसा आएगा, तो उसको क्यों छोड़ रहा है, वो भी तो यार आ ही रहा है पैसा। तो सर उसको सेल्वेज बोल सकते हैं ना, सेल्वेज बोल सकते हैं, लेकिन यार उसमें से टैक्स भी तो कटेगा। मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ मशीनरी आएगी, वर्किंग कैपिटल वगैरह भी आ सकता है, इसलिए मैं उसको टर्मिनेट, प्रोजेक्ट को टर्मिनेट करने पे जो पैसा आएगा उसका नाम है टर्मिनल। उसमें स्पेशली मशीनरी होती है, बस उसको कैपिटल गेन टैक्स देखना होता, तो वही मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं, बाकी और कुछ नहीं। कैसे निकालते हैं, सिंपल है। मशीन बेचोगे आज से पांच साल बाद, उसका जो बुक वैल्यू होगा वो माइनस करोगे तो यहां जो आएगा उसका नाम रहेगा कैपिटल गेन, और कैपिटल गेन पे टैक्स कैलकुलेट होगा। फिर मैं सोचूंगा कि यार मशीन को बेचने से आया पचास हजार और टैक्स लग गया पांच हजार, तो नेट मेरे हाथ में कितना बचा, फोर्टी फाइव थाउजेंड। यही समझाने की कोशिश करूंगा बस, और कुछ एक दो एग्जांपल से बात कर।
तो कॉस्ट ऑफ मशीन कितना है? एक लाख दस हजार। लाइफ कितना है? पाँच साल। सैलवेज है चालीस हजार। सैलवेज का मतलब क्या सर? सैलवेज का मतलब होता है कि जब हम मशीन को पाँच साल चलाएँगे तो पाँच साल बाद बेचेंगे तो, तो मालूम है कितने की बिकेगी? चालीस हजार की बिकेगी। यस, यही तो सेल्स कंसिडरेशन है। मशीन आज से पांच साल बाद कितने की बिकेगी? चालीस हजार। अब हमें यह देखना है कि कैपिटल गेन टैक्स निकलेगा कि नहीं निकलेगा। पहले चेक करो कैपिटल गेन हुआ है कि नहीं हुआ है। तो मुझे पांच साल बाद की बुक वैल्यू निकालना पड़ेगा एक्चुअल। यार कैपिटल गेन निकालना तो बुक वैल्यू, क्योंकि पांच साल बाद चालीस हजार की बिकेगी तो पांच साल बाद उस मशीन की वैल्यू कितनी थी एक्चुअल में। तो बुक वैल्यू कैसे निकालते? तो बुक वैल्यू निकालने का तरीका है एक लाख दस हजार माइनस कितना percent? Twenty percent, minus twenty percent, minus twenty percent, minus twenty percent, minus twenty percent. ठीक है, और भी मेथड है पर मोर स्टडी मोर। एक लाख दस हजार minus twenty percent, minus twenty percent, दो माइनस ट्वेंटी परसेंट, तीन माइनस ट्वेंटी परसेंट, चार माइनस ट्वेंटी परसेंट, पाँच, थ्री जीरो सिक्स फोर फाइव। ठीक है जी। सर चालीस हजार की मशीन बेचा जिसका बुक वैल्यू था three six zero five four five, तो सर कैपिटल गेन हुआ। यस, और कैपिटल गेन पर सर टैक्स लग गया चालीस परसेंट, तो सर टैक्स लगा वन फाइव एट टू। यस, तो सर नेट मेरे हाथ में कितना बचा? बेटे मशीन को बेचा कितने में? चालीस हजार में बेचा, और चालीस हजार मेरे पास जैसे ही आया मैं जेब में रखने ही वाला था, उतने में इनकम टैक्स वाला आ गया, बोलता टैक्स देना पड़ेगा। कितना टैक्स देना पड़ेगा? वन फाइव एट टू। तो उसमें से मैंने वन फाइव एट टू दे दिया, उसके बाद मेरे पास कितना पैसा बचा? मतलब सर सेल्स कंसिडरेशन में से ये टैक्स माइनस किया जाएगा। यस, इसकी जरूरत कहां पड़ेगी, बस मैं वही समझाने की कोशिश कर रहा हूं। ये जो पैसा आएगा ये कब आएगा? क्या ये पैसा हर साल आएगा? नहीं सर, ये पैसा पांचवें साल में आएगा, तो उसको भी तो कंसीडर करना पड़ेगा कैश इनफ्लो में। एग्जाम्पल नंबर टू।
हाँ, कॉस्ट ऑफ मशीन कितना? एक लाख दस हजार, सैलवेज दिया है दस हजार और डेप्रिसिएशन दिया है ट्वेंटी परसेंट पर एनम। कौन सा मेथड है? S L M method. Tax का रेट है थर्टी परसेंट, टर्मिनल वैल्यू निकालना। ओके, आराम से कर। बताओ पांच साल बाद मशीन कितने की बिकेगी? दस हजार। देखा दस हजार, कोई दिक्कत है कि यहाँ? क्योंकि एस एल एम मेथड है तो हर साल का डेप्रिसिएशन एक जैसा रहेगा। तो डेप्रिसिएशन अब कैसे निकालेंगे? तो हम कहेंगे कि यार मशीन जो था ओरिजिनल कितने का था सर? एक लाख दस हजार का। उसमें से हर साल कितना परसेंट डेप्रिसिएशन, कितना रुपया डेप्रिसिएशन लगेगा? याद रखना डेप्रिसिएशन निकालते समय सैल्वेज माइनस मत कर देना। एक लाख दस हजार का बीस परसेंट, सर एक लाख दस हजार का बीस परसेंट, सर बाईस हजार रुपए डेप्रिसिएशन निकला। यस, कितने साल का? पांच साल का। तो जितना मशीन का कॉस्ट है उसमें से पूरे पांच साल का डेप्रिसिएशन माइनस करूंगा तो बुक वैल्यू हो जाएगा, और बुक वैल्यू जीरो आ रहा है। तो उस हिसाब से यार पूरा कैपिटल गेन टैक्स लग गया दस हजार। कैपिटल गेन हुआ तो टैक्स लग गया तीन हजार। तो दस हजार आया बेचने से, पर तीन हजार तो टैक्स वाला ले गया, तो नेट मेरे पास कितना बचा? सात हजार बचा। इसी का नाम मैं नाम क्या बोल रहा हूं? टर्मिनल वैल्यू। आप इसको ऐसे भी बोल सकते हो salvage value net of tax. ठीक है सर, और एक, एक दो एग्जांपल और देखते बात समझ में आएगी। कॉस्ट कितना है? दो लाख पच्चीस हजार। लाइफ कितना है? पांच साल। सैल्वेज है पच्चीस हजार। डेप्रिसिएशन का मेथड है एस एल एम और बीस परसेंट। तो बताओ सेल्स कंसिडरेशन कितना जाएगा? पच्चीस हजार। अब यार यहाँ डेप्रिसिएशन का परसेंटेज नहीं दिया है तो फॉर्मूला लगाएंगे, और फॉर्मूले के हिसाब से डेप्रिसिएशन कितना आ जाएगा सर? दो लाख पच्चीस हजार माइनस पच्चीस हजार डिवाइडेड बाय फाइव, सर चालीस हजार हर साल का डेप्रिसिएशन है। तो दो लाख पच्चीस हजार रुपए क्या है? कॉस्ट ऑफ मशीन, उसमें से पांच साल का डेप्रिसिएशन माइनस करोगे तो पच्चीस हजार रुपए हमारा बुक वैल्यू आया। तो कैपिटल गेन जीरो, तो टैक्स भी जीरो, तो नेट हमें टैक्स तो लगा ही नहीं, तो पूरा पच्चीस हजार का पच्चीस हजार किस नाम से आया? टर्मिनल वैल्यू। एक स्टेटमेंट हम चाहो तो याद रख सकते, क्या स्टेटमेंट? जब भी डेप्रिसिएशन का मेथड, डेप्रिसिएशन जो है वो फॉर्मूले से निकाला जा रहा, फॉर्मूले से, फॉर्मूला मालूम है ना, ये वाला फॉर्मूला, ठीक है, तो फिर जो सेल्वेज वैल्यू होता है ना वही टर्मिनल वैल्यू होता है, वर्किंग नोट बनाने की जरूरत नहीं है। जो सेल्वेज है उसी को उठाकर सीधा लिख देना, बात खत्म हो जाएगी। याद रहेगा कि नहीं रहेगा पता नहीं, पर मैं फिर भी बोल रहा हूं, अगर फॉर्मूला मेथड से डेप्रिसिएशन, अ, निकाल रहे हो तो जो सेल्वेज होगा वही आपका टर्मिनल वैल्यू होगा, तो अलग से वर्किंग नोट नहीं लिखाना, पच्चीस हजार का पच्चीस हजार लिखते हैं। ठीक है सर, बात समझ में आ गई। अगला एग्जाम्पल, सारे एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है, इसलिए ऐसा मैं ये नहीं बोल सकता कि यार ये छुड़वा, जहां मुझे लगेगा मैं आपको छुड़वा दूंगा, मैं आपका ज्यादा टाइम नहीं खींचूंगा। तो कॉस्ट कितना है, एक लाख दस हजार, लाइफ है पांच साल, सेल्वेज है दस हजार, डेप्रिसिएशन का मेथड है ट्वेंटी परसेंट डब्ल्यू डी वी, तो ये आ गया। इस बार कैपिटल गेन नहीं हो रहा, कैपिटल लॉस हो रहा है, और कैपिटल लॉस पे टैक्स सेविंग्स होती है, ये मुझे अब समझाने की जरूरत। उस हिसाब से मैंने टैक्स सेविंग्स निकाल लिया और फिर दिस प्लस ये किया तो ये आ गया। ठीक है, तो इसमें मुझे कैलकुलेटर चलाने की जरूरत है क्या? कैलकुलेटर चलाने की कोई जरूरत नहीं, सिंपल। चलो जी, कॉस्ट कितना, दो लाख पच्चीस हजार, लाइफ है चार साल, पच्चीस percent W D tax rate, terminal value salvage value zero है, हो जाने दो, सेल्वेज वैल्यू जीरो है तो जीरो ही लिखेंगे, लेकिन यहां हमें बुक वैल्यू लिखना पड़ेगा। डब्ल्यू डी वी मेथड से हम क्या करेंगे, यहां बुक वैल्यू निकाल लेंगे, तो जो भी होगा सबकी सब क्या हो जाएगा, कैपिटल लॉस हो जाएगा, और कैपिटल लॉस हो जाएगा तो उस पर टैक्स सेविंग्स हो जाएगा। तो एक बात हमको एक इंपॉर्टेंट बात समझ में आई, इंपॉर्टेंट बात ये समझ में आई कि सेल्वेज वैल्यू अगर जीरो भी है तो भी कोई समस्या नहीं है, तो भी टर्मिनल वैल्यू निकल सकता है, टैक्स सेविंग्स तो हो सकता है भाई, जो बुक वैल्यू बचेगा उस पर टैक्स सेविंग्स तो होगा। यहां तक बात समझ में आ गई है क्या? अभी चले आगे। अब एक एग्जाम्पल लिया है, उस एग्जाम्पल में मैंने सारी ही चीजें मांगा है, हालांकि मैं सारी चीजें डिस्कस नहीं करूंगा, पर इतना है इस एग्जाम्पल में मैंने आपसे क्या-क्या मांगा। एक ही एग्जाम्पल था, मैंने आपसे इसी में पेबैक पीरियड मांगा था, एआरआर मांगा था, एनपीवी मांगा था, और डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड मैंने पढ़ाया नहीं है पर मांगा है, क्योंकि डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड बहुत आसान है। ठीक है, तो बनाए इसको, मैं पूरा नहीं बताऊंगा, मैं सिर्फ डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड पे ही बात करूंगा।
चलो तो भाई साहब क्वेश्चन क्या है जरा देख, इससे हमको क्या सीखने को मिलेगा। इसमें ये सब आता है हमको, डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड सीखने को मिलेगा। बाकी और कॉस्ट ऑफ मशीन है पाँच लाख तीस हजार, लाइफ है पाँच साल, सैलवेज है तीस हजार, सैलवेज का भी यूज आने वाला है। डेप्रिसिएशन का रेट है twenty percent per annum, tax का रेट है थर्टी परसेंट और आपको सी एफ बी टी दिया हुआ है। तो यार हमको मालूम है पेबैक पीरियड में किसका यूज होगा, C F A T. NPV में किसका यूज होगा, सी एफ ए टी। और डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड में भी यूज होगा सी एफ ए टी। लेकिन जब ए आर आर कैलकुलेट करेंगे तो हमको चाहिए था प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। तो सी एफ बी टी से कोशिश करेंगे हम, सबसे पहला काम होगा कि सी एफ बी टी से पैट निकाले और सी एफ ए टी निकाले जो हमको आता है, और वही निकालने की कोशिश किया। सी एफ बी टी दिया है पांच लाख तीस हजार का ट्वेंटी परसेंट पर एनम के हिसाब से डब्ल्यू डी मेथड से डेप्रिसिएशन निकाला, पीबीटी हो गया, टैक्स हो गया, और ये सी एफ ए टी डायरेक्ट निकाल लिया जिस भी बच्चे की मैंने कॉपी लिया। हालांकि पहले हमें क्या निकालना चाहिए था, इसी में पैट निकाल लेना चाहिए था, पर ठीक है सी एफ ए टी दिया है। सुनो सुना ध्यान से, पैट में डेप्रिसिएशन करोगे एड बैक तो क्या आ जाता है सी एफ ए टी। पर जबकि आपने सी एफ ए टी निकाल ही लिया है तो फिर डेप्रिसिएशन माइनस कर देना तो पैट आ जाएगा, कुछ गलत नहीं है, अगर ऐसा कर भी दिया तो कोई दिक्कत नहीं। खैर सी एफ ए टी आपको निकालना आता था, आपने सी एफ ए टी निकाल लिया। सबसे पहले पेबैक पीरियड यूज करना है, मेरे ख्याल से इसमें मुझे ज्यादा मेहनत नहीं लगेगी, पेबैक पीरियड आप निकाल लोगे, इसमें मैं ज्यादा बात नहीं। दूसरा मुझे क्या करना है, मुझे ए आर आर निकालना है, और ए आर आर के लिए क्या यूज करना होता है सर, ए आर आर के लिए हमको यूज करना होता है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स निकाले कैसे, बस इतना बता दो। तो सी एफ ए टी ये अच्छा निकला हुआ था कि यहाँ इन्होंने निकाल लिया था जुगाड़ से, पैट निकाल लिया था। तो एवरेज जो है, जो पैट है उसका एवरेज कर देना, कर देंगे सर। डिवाइड किससे कर दोगे, पांच से, डिवाइडेड बाय, सुनो ध्यान से, ए आर आर निकालते समय मैं हमेशा दो आंसर लिख दिया करूंगा, डिवाइडेड बाय इनिशियल इन्वेस्टमेंट भी करेंगे, और फिर दूसरा और एक तरीका है कि डिवाइडेड बाय आप एवरेज इन्वेस्टमेंट से भी कर सकते हो। दो तरीके से कर सकते हो। इन्होंने किसके हिसाब से किया, इन्होंने इनिशियल इन्वेस्टमेंट के हिसाब से आंसर दिया है। हम एवरेज, और एवरेज कैसे करते, opening plus closing divided by.
ठीक है सर। तो हमने कौन कौन सी चीज की, हमने पे बैक पीरियड निकाल लिया और इसके अलावा हमने क्या किया, इसके अलावा हमने एआरआर निकाला। अब हमें क्या निकालना, एनपीवी वगैरह निकालना है। तो सुनो, सबसे इंपॉर्टेंट बात, अब ध्यान से समझना। अब हमें टर्मिनल वैल्यू की भी जरूरत पड़ेगी। सर क्यों पड़ेगी वो मैं आपको समझा दूंगा क्यों। बोलो सेल्स कंसिडरेशन कितना, तीस हजार। सर ये तीस हजार कहां से आया, क्वेश्चन में देखो, क्वेश्चन में तीस हजार लिखा हुआ है, ये देखो सेल्वेज वैल्यू तीस हजार। तो वो जो मशीन बेचोगे, मशीन बेच के हमारे पास तीस हजार आएगा, बुक वैल्यू माइनस किया तो ये टैक्स वैक्स सब कंसीडर करके ये आ गया टर्मिनल वैल्यू सेवन थ्री वन zero. ठीक ठीक है सर। अच्छा पे बैक पीरियड इन्होंने गलत निकाला था, वही मैं सोचे, मुझे लग रहा था ये वाला निकाला था, तो उन्होंने करेक्ट करके फिर निकाला। ठीक है, पे बैक पीरियड आपको पता है, कोई दिक्कत नहीं। मैंने टर्मिनल वैल्यू निकाल लिया। ठीक है सर, अब क्या करने वाला, अब मैं एनपीवी निकालने वाला हूं। जो मेरे काम की चीजें पहले वो कर लेता हूं। एनपीवी मेरे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है पे बैक पीरियड। अब एनपीवी के लिए किसके हिसाब से काम कर रहा हूं मैं, टेबल से काम कर रहा हूं। आज क्या cash outflow cost of project कितना लगेगा, जीरो पीरियड में वन कितना लगेगा, पांच लाख तीस हजार, उसका प्रेजेंट वैल्यू ले लिया पांच लाख तीस हजार, इसमें कोई दिक्कत नहीं। दूसरा कैश इनफ्लो में सीएफएटी और सीएफएटी ऑलरेडी आपने निकाला हुआ है, कितने साल, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल, और सीएफएटी निकाला हुआ है। और कहाँ निकाला है सीएफएटी, ये निकाला है आपने सीएफएटी, किधर निकाला था भाई, fifty nine eight hundred one two three four four zero, ये आपका सीएफएटी निकला, ये सीएफएटी है। और ये फैक्टर ले लिया आपने, जो भी रेट दिया बारह परसेंट, बारह परसेंट के हिसाब से फैक्टर लिया और आपने मल्टीप्लाई कर दिया और ये आ गया। अब एक बात मैं आपके टर्मिनल वैल्यू किया, ये पांच साल का तो सीएफएटी का मतलब हमने बिजनेस करके इतना पैसा कमाया, लेकिन फिफ्थ ईयर के एंड में हमने मशीन भी तो बेचा है, और मशीन बेच के हमारे पास seven three one zero one आया, तो वो भी तो कैश इनफ्लो है, उसको कैसे आप इग्नोर कर सकते हो। तो मैंने वो भी कंसीडर किया और उसको पांचवें साल के फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दिया, तो टोटल ये आया पीवीसीआई, और इसमें से ये माइनस कर दिया तो ये एनपीवी आ गया। कैलकुलेशन आप देख लेना, मेन है कि मैं कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हुए चलूं, काम खत्म हो जाए। तो टर्मिनल वैल्यू का यहां यूज होने वाला, ठीक है जी। और सर डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड नहीं बताया, तो मैंने सर डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड इसमें किया ही नहीं है, वो हम किसी क्वेश्चन के साथ में कर लेंगे। डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड कुछ होता नहीं है।
समझाता हूं, समझाता हूं, सुन लो ध्यान से। हम जो पेबैक पीरियड निकालते हैं, हम इसको क्यूमुलेटिव करते हैं। डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड में क्या होता है, हम कहते हैं यार ये तो गलत है, ये तो पहले साल का आ रहा है और पहले साल जो है ये दूसरे साल आ रहा है, तो पेबैक पीरियड में पैसा तो आज हमारे पास से आज जा रहा है ना, तो हम ये नहीं देखते, इसका प्रेजेंट वैल्यू देखते हैं। खैर वो किसी ना किसी क्वेश्चन में आएगा, मैं वहां समझा दूं, ठीक है। और एक टॉपिक है जिसका नाम है प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स। तो कैपिटल बजटिंग में, कैपिटल बजटिंग में अभी क्या क्या कर चुके हैं जरा बात। डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड नहीं किया है पर वो हो जाएगा। आप डिस्क अगर देखा जाए तो दो ही मेथड बची, एक पीआई बची और एक आईआरआर बची, बाकी सारा हो जाएगा। प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स क्या है, पीआई क्या है, ध्यान से देखना इस कौन सा। Project A, project B, PVCO मतलब आज कितना पैसा लगा। और सर पीवीसीआई क्या होता है, पीवीसीआई का ये होता है कितना पैसा, ये सबको टोटल करके ये आ गया। पीवीसीआई में से ये माइनस करोगे तो वो क्या आ जाएगा, एनपीवी आ जाएगा। तो मैंने क्या किया, पीवीसीआई दिया, मतलब इन सब का टोटल करके दे दिया। तो मैंने कहा यार एक प्रोजेक्ट है ए, इसमें पैसा कितना लग रहा है आज, एक लाख। आज पैसा कितना लग रहा है, एक लाख। पैसा कितना आएगा, दो लाख। जितना भी आएगा उसका प्रेजेंट वैल्यू दो लाख। तो सर जितना लग रहा है उससे ज्यादा आ रहा है, यस। तो सर इसका मतलब ये एनपीवी निकल गया और एनपीवी एक लाख। एनपीवी कैसे निकलता, पीवीसीआई माइनस पीवीसी। अगर प्रोजेक्ट बी की बात करूं तो कितना पैसा जा रहा है, दस लाख। कितना पैसा आ रहा है, बारह लाख। तो बताओ एक्स्ट्रा कितना, एनपीवी कितना, दो लाख। इंपॉर्टेंट, एक लाख रुपया लगाकर दो लाख रुपया आ रहा है, दस लाख रुपए लगाकर बारह लाख रुपए आ रहा है। कौन सा प्रोजेक्ट करेंगे, ए या बी? तो पैसा तो कम ज्यादा लग रहा है ना, वो इंपॉर्टेंट नहीं, इंपॉर्टेंट है एनपीवी बोलो। एनपीवी ये नहीं देखता पैसा कितना लग रहा है कितना नहीं लग रहा। एनपीवी के हिसाब से जवाब दीजिए कि कौन सा प्रोजेक्ट करेंगे, ए या बी। सर एनपीवी के हिसाब से ही पूछ रहे हो तो प्रोजेक्ट बी करेंगे, पर सर ये गलत है, क्योंकि आप खुद गहराई से सोचिए सर, एक लाख रुपए लगाकर दो लाख रुपए कमा रहे हैं, डबल टू टाइम्स।
और यहाँ टाइम्स की बात करो तो 1.2 टाइम्स एक रुपया कमाकर एक रुपया बीस पैसा कमा रहा है और यहाँ एक रुपया लगाकर दो रुपए कमा रहा है, क्या ज्यादा अच्छा है ये वाला? ये जो टाइम्स में निकलता इसी को बोला जाता है पीआई। एनपीवी में भी तो समस्याएं हैं, इसलिए कौन सा मेथड आया? पीआई। पीआई का फॉर्मूला क्या? पीआई कुछ नहीं है, पीवीसीआई डिवाइडेड बाय पीवी, इसी को हम पीआई बोलते हैं, सिंपल। और पीआई के पीआई के बेसिस पे जवाब कैसे दोगे, जरा सोचते कौन सा प्रोजेक्ट एक्सेप्ट करोगे, ए या बी? सर जिसका पीआई ज्यादा है उसको एक्सेप्ट करेंगे, बात खत्म। ठीक है, अगर क्वेश्चन आता, अब ध्यान से समझना मेरी बात, कि यार पीवीसीओ और पीवीसीआई हम लगा रहे हैं एक लाख और आ रहा है एक लाख बीस हजार, और सिर्फ यही पूछा जा रहा है कि बताइए इस प्रोजेक्ट को करे कि नहीं करे। लगा कितना आ रहा है एक लाख और आ रहा है एक लाख बीस हजार, बताइए सर इस प्रोजेक्ट को करे कि नहीं करे? तो सर कर लेना चाहिए। बोलो पीआई कितना आया? वन पॉइंट टू जीरो, कर लेना चाहिए। क्यों कर लेना चाहिए? क्योंकि सर जितना लगा रहा है उससे ज्यादा आ रहा है ना यार, बिल्कुल कीजिए। अच्छा, और अगर ये आता नब्बे हजार तो सर नहीं करना चाहिए, क्योंकि जितना लगा रहा है उससे कम आ रहा है, पॉइंट नाइन। तो पीआई के बेसिस पे कैसे डिसीजन डिसीजन कैसे दिया जाएगा? सर पीआई अगर वन से ज्यादा है, मतलब जितना लगा रहा है उससे ज्यादा आ रहा है तो कर लेना चाहिए। अगर पीआई वन से कम है, एक रुपया लगा के नब्बे पैसा कमा रहे हो तो कोई मतलब नहीं, नहीं करना चाहिए। अच्छा ठीक है, हाँ सर। तो पीआई का फॉर्मूला, और अगर डिसीजन सिंगल प्रोजेक्ट है इंडिपेंडेंट तो पीआई वन या उससे ज्यादा होना चाहिए। अगर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव प्रपोजल है तो पीआई क्या होना चाहिए? हायर। ठीक, बस पीआई में कुछ और था ही नहीं। तो देखा जाए payback period, discounting payback period एक ही है। डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड में टाइम वैल्यू ऑफ मनी का यूज होता है, बस क्वेश्चन के साथ वो मैं समझा। तो अब पीआई भी खत्म। तो टोटल मिलाकर हमने क्या-क्या पढ़ लिया, मेथड्स की बात करते, पेबैक पीरियड हो गया, एआरआर हो गया, एआरआर समझ रहे हो ना, average profit, average rate of return या accounting rate of return, NPV हो गया, पीआई हो गया, मान लो डिस्काउंटिंग पेबैक पीरियड भी हो गया। तो सर बचा क्या? बचा है।
IRR, internal rate of return, बस यही समझाना है। और जैसे ही आईआरआर खत्म होगा हम अपने एग्जाम के क्वेश्चंस बनाएंगे बेसिक्स के, और फिर क्लास आज की ओवर करेंगे। फिर एक क्लास और लगेगी जिसमें मुझे कुछ समझाना नहीं होगा, लगभग क्वेश्चंस करवाने होंगे, जिसमें रिप्लेसमेंट होगा, रिप्लेसमेंट होगा, सेंसिटिविटी एनालिसिस वगैरह होगा, ठीक है। तो पहले जो बात करेगी वो किसकी बात करेंगे हम, आईआरआर की बात करेंगे, ठीक है। चलो तो अब बात कर ले आईआरआर पे। सर आईआरआर है क्या एक्चुअल में, पहले ही डिस्कस कर लेते हैं, बिल्कुल आसान है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आ सकते हैं, इसलिए पहले उस पर फोकस। मान लो ये आप, हाँ बोलो, हाँ आपने बैंक से पैसे उठाया और आपने किसी प्रोजेक्ट में लगा दिया। अगर बैंक से आपने 10 लाख रुपए उठाया तो उस पे जो बैंक को हर साल देना है उसको बोलते हो आप कॉस्ट ऑफ कैपिटल, और कॉस्ट ऑफ कैपिटल मान लो 10%, और उसको आपने जिस प्रोजेक्ट में लगा दिया, कितना पैसा लगाया, 10 लाख, उससे कितने की कमाई हो रही है उसको बोलते हो आप आईआरआर। कितना परसेंट कमा रहे हो हर साल का कंपाउंडिंग। और मान लो आप कमाने वाले हो, आपको उम्मीद है कि आप 12% कमाओगे, उठाया कितने परसेंट पे था पैसा, 10% पे, कमाओगे कितना, 12%। बताइए प्रोजेक्ट करना चाहिए कि नहीं करना? कर लेना चाहिए सर। जो पैसा उठा रहे हो उस पे रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न कितना, 10%, 10% देना है, और कमाओगे कितना, 12%। तो क्या प्रोजेक्ट कर लेना चाहिए? Yes, accept the project. कैसे डिसाइड किया सर? अगर आईआरआर ज्यादा है किससे, कॉस्ट ऑफ कैपिटल से, तो हमें प्रोजेक्ट कर लेना चाहिए। या फिर दूसरा क्वेश्चन ये आ सकता, अगर एक ही प्रोजेक्ट है और उसके विषय में पूछा जाएगा कि प्रोजेक्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। दूसरा क्या हो सकता है, दूसरा दो प्रोजेक्ट है, एक प्रोजेक्ट से 12% का आईआरआर आ रहा और एक प्रोजेक्ट में आईआरआर आ रहा है 15%, और क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि प्रोजेक्ट ए करना चाहिए कि प्रोजेक्ट बी करना चाहिए, तो sir IRR should be higher, जिसमें आईआरआर ज्यादा आएगा उस प्रोजेक्ट को कर देंगे। सिंपल, ये दिया रहेगा, हमें ये निकालना पड़ेगा और इसके बेसिस पे डिसीजन लेना पड़ेगा कि हमें प्रोजेक्ट करना चाहिए कि नहीं करना।
अब सवाल ये है कि आईआरआर निकाला कैसे जाता है। अब देखो एग्जाम्पल सबके सब इंपॉर्टेंट, ध्यान से समझना, आईआरआर निकाला कैसे जाता है। बताइए प्रोजेक्ट में कितना पैसा लगा है? एक लाख बीस हजार। लाइफ कितनी है? पांच साल। अब सुनो क्या बोलना चाहता हूं, मैं ये बोलना चाहता हूं कि मैंने जो प्रोजेक्ट में पैसा लगाया, जिस भी प्रोजेक्ट में पैसा लगाया उसमें हर साल कुछ पैसा नहीं मिलेगा, हर साल नहीं मिलेगा, सीधा लास्ट में मिलेगा और मिलेगा two eighty six three six two. मैंने फ्यूचर वैल्यू दिया हूं, फ्यूचर वैल्यू, और ये प्रेजेंट वैल्यू। किस रेट से फ्यूचर किस रेट से आया, बस कुछ नहीं है यार, सिंपल है, आपको टाइम वैल्यू ऑफ मनी आना चाहिए। तो सर ये जो पैसा लगा रहा हूं ये आज लगा रहा हूं एक लाख बीस हजार, कितने रेट से मुझे नहीं मालूम, पर पांच साल बाद ये मिल जाएगा मुझे two eighty six three six two. तो बताइए ऑन एन एवरेज हर साल कितना परसेंटेज कमाए। That's it. बहुत ज्यादा मुश्किल है क्या? नहीं। तो सर हमें आर निकालना है, यस, इसी को मैं आईआरआर नाम दे रहा हूं। तो सर ये कब का वैल्यू है? ये आज का है। ये कब का वैल्यू है? ये पांच साल बाद का। उसको मैं इक्वेट ही तो करने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। तो सर वन प्लस आर यहाँ एक बीस ले जाएंगे, yes, power one by five हो जाएगा डिवाइड करने से, यस। और इसको कैसे सॉल्व करोगे? डर्टी पावर, डर्टी पावर पता है ना आपको? हाँ सर, स्क्वायर रूट जो भी वैल्यू आया, वैल्यू कितना आया था हमारा थ्री पॉइंट नहीं sorry two point three eight six three five. इसको स्क्वायर रूट करोगे बारह बार, बारह बार फिक्स है, minus one into one by one by year, जो भी ईयर दिया रहेगा, फिर प्लस वन और इंटू इक्वल टू बारह बार करोगे तो आंसर आ जाएगा वन पॉइंट वन नाइन आ जाएगा। और उसमें से वन माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा? नाइनटीन। That's it. इसी का नाम है आईआरआर। आईआरआर है क्या? आईआरआर कुछ नहीं है। आज पैसा लगाएंगे तो किस रेट से ऑन एन एवरेज हर साल का रेट बताइए, ग्रोथ बताइए, आप जो बोलना बोल दीजिए, वो रेट बताना, कंपाउंडिंग रेट, और रेट निकल गया उन्नीस परसेंट। मतलब बताओ इस प्रोजेक्ट से हम कितना परसेंट की कमाई कर रहे हैं? नाइनटीन परसेंट की कमाई कर रहे हैं। हालांकि हम इस तरीके से नहीं करेंगे, हमारे पास दूसरे भी मेथड्स होते हैं, हम उससे करेंगे, दूसरे भी मेथड्स। ठीक है सर, ये तो समझ में आ गया। दूसरा मेथड इंपॉर्टेंट है।
एक शब्द लिखा है आईआरआर ऐसा रेट है जिसपे पीवीसीओ is equal to होता है पीवीसीआई। मतलब सर, मतलब समझा, आराम से देखो सर, ये क्या एक लाख बीस है सर, ये आज पैसा जा रहा हूं, इसको मैं क्या बोल सकता हूं, पीवीसीओ। एग्री, यही यही है भाई, यही तो कर रहे हैं। और ये कब पैसा आ रहा है सर, ये तो आ रहा है हमारा पांच साल बाद। इसको अगर मैं डिवाइड कर दूं one plus R to the power five, यहां ना लिखकर यहां लिख दूं, तो ये क्या आ गया सर, ये आ गया पीवीसीआई। सीधी सी बात है, आईआरआर एक ऐसा रेट है, यही रेट निकालना जिसपे PVCO is equal to PVCI. हम इस मेथड से कर रहे हैं, यही काम करने वाला हूं, बस एक स्टेटमेंट लिख दिया कि आईआरआर वाले रेट पे PVCO is equal to PVCI, और ये ये और यहां फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे, और कौन से वाले फैक्टर से, फिफ्थ ईयर के फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे, और फिफ्थ ईयर के फैक्टर के लिए टेबल दिया रहेगा, और टेबल में ढूंढोगे पांचवें साल में तो आपको रेट ये वाला फैक्टर ढूंढोगे तो आंसर हो जाएगा नाइनटीन परसेंट। बट टेबल नहीं दिया, फिर कैसे करें, फिर यूज होगा trial and error method. Sir वो क्या होता, अब ये दिक्कत है ट्रायल एंड एरर मेथड, और ये सीखना ही पड़ेगा सर, सीखना ही पड़ेगा। आईआरआर मैं वो उन्नीस परसेंट निकालने का ही तरीका समझा रहा हूं। पहला वाला मेथड समझ में आ गया, दूसरे में टेबल दिया रहता, टेबल तो हमारे पास है नहीं है। तीसरा ये ब्रह्मास्त्र है, चाहे क्वेश्चन कैसा भी क्यों ना हो, अगर इससे करेंगे तो दिक्कत नहीं होगी। समझते हैं, आराम से समझते हैं, आराम। अब मैं एक और स्टेटमेंट बोल रहा हूं, सुनना ध्यान से। IRR is a discounting rate at which NPV is equal to zero. हाँ बोलो, हाँ। आईआरआर एक ऐसा रेट है जिसपे एनपीवी जीरो होता है। यस, क्यों यस? क्योंकि अभी बोला आईआरआर एक ऐसा रेट है जिसपे PVCI is equal to PVCO, NPV zero आना चाहिए। या फिर ऐसा बोल सकता हूं PI is equal to one. हाँ सर, पीआई का फॉर्मूला क्या था? पीवीसीआई डिवाइडेड बाय पीवीसीओ। इसकी जरूरत नहीं है, अभी हमें एनपीवी निकालना, हमें ऐसा डिस्काउंटिंग रेट ढूंढना है जिसपे एनपीवी जीरो आ जाए, एनपीवी जीरो आ जाए।
तो अब पहले मन से कोई भी रेट लेना होगा। मेरे पास टेक्निक्स है, जरूरत नहीं है। एक रेट कोई भी आप मन से उठाना, और जनरली मैं एक रेट में कौन सा वाला रेट मन से लेता हूं, दस परसेंट, और दस परसेंट के हिसाब से एनपीवी निकालने की कोशिश करता हूं कि हे भगवान दस परसेंट रेट ले रहा हूं, इससे एनपीवी जीरो आ जाना चाहिए। तो चलो एनपीवी का फॉर्मूला मालूम है ना, पीवीसीआई माइनस पीवीसीओ। तो बोलो फिफ्थ ईयर में इतना पैसा आ रहा है, यस, और दस परसेंट के हिसाब से फैक्टर कितना हो गया, पॉइंट सिक्स टू वन। हाँ यार, one divide one point one zero, एक दो तीन चार पांच, पॉइंट सिक्स टू वन। सिर्फ पांचवें साल में आ रहा है तो पांचवें साल का फैक्टर लेंगे, माइनस एक लाख बीस हजार, तो ये आ गया एनपीवी फाइव सेवन एट जीरो। मजा नहीं आया। हमें एनपीवी क्या लाना है, जीरो। अब इंपॉर्टेंट, दस परसेंट पे एनपीवी पॉजिटिव है तो हमें तो जीरो लाना है, मतलब रेट दस परसेंट से ज्यादा लेना पड़ेगा कि कम लेना। जितना कॉस्ट ऑफ कैपिटल बढ़ाओगे यार, कॉस्ट ऑफ कैपिटल जो पैसा उठा रहे हो जितना ज्यादा रहेगा उतना एनपीवी मेरा कम हो जाएगा ना यार। कॉस्ट ऑफ कैपिटल के बढ़ने से प्रॉफिट कम होता है। लॉजिक फैक्टर पे नहीं जा रहा हूं, लॉजिक पे जा रहा हूं। कॉस्ट ऑफ कैपिटल के कम हो, बढ़ने से तो प्रॉफिट कम होता है ना। हाँ सर, तो मुझे तो जीरो लाना है ना, तो मुझे रेट इससे ज्यादा लेना पड़ेगा। यस, रेट बढ़ाओगे तो एनपीवी गिरेगा। तो चलो अब कौन सा ले, अब ले लेते हैं पंद्रह परसेंट। सर उन्नीस मालूम है ना यार, नहीं मालूम ना मुझे, बस पंद्रह परसेंट मतलब मैं पांच पांच परसेंट बढ़ाऊंगा हमेशा। तो मैंने बढ़ाया पंद्रह परसेंट और पंद्रह परसेंट से फिर एनपीवी निकाला, फिर पॉजिटिव आ गया, मतलब पंद्रह में भी काम नहीं चले। तो अब कितना लेंगे सर, बीस परसेंट, और कोई ऑप्शन नहीं। अब मैंने बीस परसेंट लिया और बीस परसेंट से एनपीवी नेगेटिव आ गया। ओहो, इसका मतलब ये हुआ कि आईआरआर मतलब ऐसा रेट जिसपे एनपीवी जीरो आ जाए वो पंद्रह परसेंट और बीस परसेंट के बीच का है। यस, तो कितना है वही निकालना है। सर वो कैसे करेंगे, वैसे करेंगे, इसको बोला जाता है इंटरपोलेशन। बच्चे इसमें फॉर्मूले वॉर्मूले रट लेते हैं, पर मैं फॉर्मूले नहीं रट रहा हूं, बिल्कुल सिंपल तरीके से करने की कोशिश कर रहा हूं, आराम से समझ।
जब मैंने 15% रेट लिया था तो एनपीवी आया था 22322, 15% पे एनपीवी आया था 22322। जैसे ही मैंने रेट बढ़ाया 20% पे तो एनपीवी आ गया 482 नेगेटिव। इसका मतलब यार सर ये है कि जैसे ही आप 5% से बढ़ाते हो रेट तो एनपीवी में चेंज आ जाता है। जो पहले पॉजिटिव दिखता था वो जीरो नहीं हुआ, जीरो से भी कम हो गया, नेगेटिव हो गया। तो बताओ कितने रुपए का चेंज हुआ एनपीवी में? दिस माइनस दिस मत कर देना, मेरी बात कहां सब समझ रहे हो। ये होता है जीरो, आपका अभी आया था बाईस हजार तीन सौ बाईस, अब ये हुआ और भी थोड़ा कम हो गया, it means बताओ कितने का चेंज हुआ सर? दोनों प्लस हो जाएगी, यस ये हो गया प्लस 27204। तो सर मुझे क्या इतना डाउन करवाना, मुझे इतना नहीं डाउन, बाईस हजार तीन सौ बाईस है ना, 22322 है ना, बस उसको ना मैं जीरो तक लाना चाहता हूं, मैं नेगेटिव नहीं करना चाहता, जीरो तक लाना चाहता हूं। तो बताओ मुझे कितने का चेंज करना पड़ेगा? मुझे सिर्फ और सिर्फ 22322 इतना ही डाउन करवाना, इतना डाउन नहीं करवाना। It means मुझे 5% नहीं बढ़ाना, थोड़ा सा बढ़ाना, इतना बढ़ाना है कि सिर्फ इतना डाउन हो जाए। यूनिटरी मेथड से कर सकते हो, अभी मैं बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जा रहा। तो अब सुनो, I R 15% तो लगेगा लगेगा, और 5% यहाँ परसेंटेज हो तो यहाँ भी परसेंट, <clears throat> 5% ये वाला कि चेंज से इतना चेंज हो जाता है, इतने के लिए कितना परसेंटेज? सिंपल, पहले 15 लिखा, फिर ये वाला लिखा, और इसके बराबर है ये, इसके लिए कितना, तो जो भी आया होगा 15 में ऐड किए तो आंसर आ रहा 19.1%। चलिए तो 19 नहीं आ रहा, चल जाएगा, 0.25% तक वेरिएशन चलेगा। ठीक है, तो मैंने पहले ही बोला आईआरआर थोड़ा सा मुश्किल है, थोड़ा सा संभालने में टाइम लगता है। जो मेथड चलेगा ना वो चलेगा ट्रायल एंड एरर मेथड, ये जो मैं करवा रहा हूँ, तो प्लीज इसको थोड़े से अच्छे से कर लीजिए। एक दो क्वेश्चन और बनाए, एक दो एग्जाम्पल, अब ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। ये कोई क्वेश्चन वगैरह रहा होगा इसको छोड़ते हैं, हमारे काम का नहीं। हाँ अब, अब सुनना काम का।
तैयार हो? आईआरआर चाहिए मुझे, आईआरआर चाहिए। कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट कितना है सर? तीन लाख पचास हजार। लाइफ कितनी है? पाँच साल। हर साल आएगा एक लाख, एक लाख, एक लाख, एक लाख, कितने साल तक? पाँच साल तक। और मुझे क्या चाहिए? आईआरआर। मैं टेबल वाले तरीके से करवाना ही नहीं चाहता, ये टेबल वाला तरीका अल्टरनेटिव वन मेरे काम का नहीं है, इसको मैं कट कर देता हूँ। हम कैसे करेंगे? हम एक रेट लेंगे और स्टार्ट कहाँ से करेंगे? दस परसेंट से। क्या निकालेंगे? एनपीवी, और एनपीवी क्या आना चाहिए? जीरो। तो वही मैं काम करवाने चाहिए। आईआरआर एक ऐसा रेट है जिसपे एनपीवी किया जाए जीरो, तो सबसे पहले मैंने दस परसेंट रेट लिया। हर साल एक जैसा अमाउंट है तो पीवीएएफ ले लिया और उसमें से माइनस कर दिया तीन लाख पचास हजार, तो एनपीवी आ गया ट्वेंटी नाइन वन। फिर क्योंकि ये पॉजिटिव है तो फिर मैंने दूसरा रेट ले लिया पंद्रह परसेंट और जिसपे एनपीवी निकाला तो ये आ गया नेगेटिव। और फिर इन दोनों का क्या करेंगे आप? इंटरपोलेशन। उसमें मैंने ऐसे किया, दस परसेंट पे आ रहा है मेरा ट्वेंटी नाइन वन हंड्रेड और पंद्रह परसेंट पे आ रहा है ये नेगेटिव, तो जैसे ही पांच परसेंट का डिफरेंस है तो इन दोनों को जोड़ देंगे, जबकि मुझे चेंज इतना ही करना है, तो उसके हिसाब से फिर मैंने आईआरआर निकाला। निकल जाएगा, इजी है, अब तो आ जाएगा आपको याद ही तो कर, मैं तो रिवीजन करवा रहा हूँ, मैं पढ़ा नहीं रहा हूँ आपको, मैं रिवीजन करवा रहा हूँ। और एक क्वेश्चन लास्ट वाला, अब तो आप तैयार हो गए, एनपीवी निकालना और एनपीवी जीरो आना चाहिए। तो कॉस्ट कितना है? एक लाख, पहले साल पच्चीस, फिर अट्ठाईस, फिर बीस हजार, फिर पंद्रह हजार, फिर आईआरआर निकालना है। अब तो भाई कोई टेबल वेबल यूज कितना भी कर लो नहीं होने वाला, अभी तो ट्रायल एंड एरर ही करना पड़ेगा। स्टार्ट कहाँ से करेंगे? दस परसेंट से। एनपीवी क्या लाना है? जीरो। इसमें तो एक्सपर्ट हो आप, पच्चीस अट्ठाईस प्रेजेंट वैल्यू निकाला, एनपीवी पहले ही नेगेटिव आ गया, शुरू में ही नेगेटिव आ गया दस पे। तो अब रेट क्या लेना पड़ेगा? दस से ज्यादा कि दस से कम? दस से कम। अब हमने पांच परसेंट लिए जिसमें पॉजिटिव आ गए, नहीं इसमें भी नेगेटिव आ रहा है, नहीं इसमें नेगेटिव है, ये नेगेटिव है, पांच परसेंट पे भी नेगेटिव है, किस्मत ही खराब है। और कम लिया, कितना परसेंट? दो परसेंट लिया, उसमें भी नेगेटिव आ गया। एग्जाम्पल थोड़ा खराब सा बन गया था। तो फिर हमने एक परसेंट लिया इसमें पॉजिटिव आ गया। तो अब हम कह रहे हैं दो एक परसेंट पे है पॉजिटिव और दो परसेंट पे है नेगेटिव, तो फिर आ गया I R R one point one two percent. इतना बुरा नहीं हो सकता। इसका मतलब सर समझ रहे हो ना आप कि यार आपका दो चीज चाहिए मुझे, एनपीवी एक तो नेगेटिव चाहिए और एक पॉजिटिव चाहिए, उसी के बीच निकलेगा। ठीक है सर।
मेरे ख्याल से बहुत कुछ हो गया। अच्छा, दो एग्जाम्पल है, इंपॉर्टेंट है, कॉन्सेप्चुअल है, कॉन्सेप्चुअल है, तो समझना जरूर। इसके बाद क्वेश्चन स्टार्ट हो जाए। तो अभी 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 सुन लो, बस दो एग्जाम्पल इसलिए है क्योंकि उसमें कुछ कॉन्सेप्ट समझाने वाली चीजें इसलिए, तो ठीक है। अभी दो चीजें पढ़े हमने। क्या हमने आईआरआर सीख लिया? यस। देखा जाए तो क्या हमने सारी मेथड सीख लिया? यस। हमने सर पे बैक पीरियड सीख लिया, हमने एआरआर सीख लिया, हमने डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड भी सीख लिया, एनपीवी भी सीख लिया, पीआई भी सीख लिया और आईआरआर भी सीख लिया। तो क्या बेसिक्स हमारा खत्म हो चुका है? यस। पर दो चीजें ऐसी है जिसपे मुझे आपको डिस्कशन करवाना है। दो एग्जाम्पल है क्योंकि उससे रिलेटेड बड़े सारे क्वेश्चन है आपके सीएमए वालों को, बहुत सारे क्वेश्चन है, इसलिए वो करवाना जरूरी। ठीक है सर, तो एग्जाम्पल कौन से? वो एग्जाम्पल ये है, टोटल दो एग्जाम्पल पे बात कर। तो प्रोजेक्ट ए और बी, इसमें पैसा कितना लग रहा है? एक लाख दस हजार, इसमें कितना लग रहा है? एक लाख पच्चीस हजार। इसकी लाइफ कितनी है? पांच साल और इसकी है आठ साल। This is most important, पांच साल और आठ साल। बाकी क्वेश्चन में कुछ नहीं है। सीएफएटी दिया पचास हजार और छप्पन हजार और सैल्वेज दिया दस हजार और पच्चीस हजार, डिस्काउंटिंग रेट है दस परसेंट। बताइए कौन से प्रोजेक्ट में पैसा लगाना चाहिए। काम क्या करना है? एनपीवी निकालना, और एनपीवी निकालना हमको आता है। सिर्फ एक चीज है जिसपे मुझे बात करनी थी कि लाइफ अलग-अलग दिया है तो कैसे काम हो। तो सर जी पहले जैसे एनपीवी निकाल रहे थे, एनपीवी निकाल, चलो निकालते हैं। पचास हजार पर एनम है, रेट है दस परसेंट, पांच साल का फैक्टर से मल्टीप्लाई किया और दस हजार भी लास्ट में आएगा तो दस हजार में लास्ट में आएगा तो सिर्फ पांचवें साल के फैक्टर से मल्टीप्लाई, माइनस किया एक लाख दस हजार तो एनपीवी आ गया एट फाइव सेवन सिक्स, नहीं eight five seven six zero नहीं, हाँ eight five seven six zero. ऐसी बात किसकी करेंगे? प्रोजेक्ट बी। प्रोजेक्ट बी हर साल आएगा कितना? फिफ्टी सिक्स थाउजेंड। कितने साल तक आएगा? आठ साल। तो यहां जो होगा वो आठ साल का फैक्टर होगा और यहां आठवें साल का फैक्टर होगा। इसके लिए <clears throat> माइनस क्या कर दोगे? एक लाख पच्चीस हजार, तो एनपीवी आ गया one eight five four three. इस हिसाब से कौन सा प्रोजेक्ट करना चाहिए सर जिसका एनपीवी ज्यादा? इसका एनपीवी सिर्फ एटी फाइव थाउजेंड आ रहा है और इसका आ रहा है one lakh eighty five thousand के आसपास, तो उस हिसाब से हमको प्रोजेक्ट बी कर लेना चाहिए। लेकिन एक समस्या है, इसमें जो एनपीवी है ये कितने साल में कमा रहे हो? सर पांच साल। और इसमें एनपीवी कितने साल में कमा रहे हो? सर आठ साल। एक में पांच और एक में आठ, तो दिक्कत है यार, फिर तो ये कंपेरेबल नहीं है ना यार। एक में तो यार ये कमाई है पांच साल की, ये कमाई है आठ साल की, तो कंपेरेबल नहीं है। तो फिर मुझे एनुअल इक्विवेलेंट करना पड़ेगा, मुझे एनुअल एनपीवी निकालना। और एनुअल एनपीवी कैसे निकालते? एनुअल, एनुअल सर तो डिवाइडेड बाय फाइव और डिवाइडेड बाय एट कर देंगे, बस वही नहीं करेंगे, डिवाइडेड बाय फाइव नहीं करेंगे, divided by present value annuity factor करेंगे। पांचवे पांच साल का मिला। सर कहना क्या चाहते, समझा चुका हूं, फिर भी एक बार बताओ, ये बताओ पचास हजार हर साल आएगा, कितने साल तक आएगा? पांच साल तक। तो टोटल मिलाकर जब आप करते हो तो आप पचास हजार इंटू फाइव नहीं करते, पचास हजार इंटू फैक्टर करते हो। तो डिवाइड भी फाइव से नहीं करेंगे, डिवाइडेड बाय फैक्टर से करेंगे। बाकी बहुत ज्यादा डिटेल में क्लास में डिस्कशन किया। तो इंपॉर्टेंट, if project का जो लाइफ है वो अनइक्वल है, किसी का पांच साल किसी का आठ साल, तो जो डिसीजन लोगे वो एनपीवी के बेसिस पे नहीं लोगे, वो लोगे इक्विवेलेंट एनपीवी के बेसिस पे। और वो कैसे निकाला जाता है? एनपीवी डिवाइडेड बाय पीवीएएफ। तो वही हमने किया, जो एनपीवी निकला था वो लिखा और पीवीएएफ लिखा, ये कितने साल का, पांच साल का लिखा, ये कितने साल का, आठ साल का लिखा, तो ये आंसर आया। हालांकि अभी भी कौन सा प्रोजेक्ट अच्छा, प्रोजेक्ट बी अच्छा है, लेकिन ये आंसर अलग हो सकता। तो एक इंपॉर्टेंट बात हम लोगों को समझ में आई कि अगर लाइफ अलग-अलग है प्रोजेक्ट का, लाइफ किसी का कम है किसी का ज्यादा है, तो एनपीवी के हिसाब से डिसीजन नहीं होगा, आपको इक्विवेलेंट एनुअल एनपीवी निकालना। ये एक एग्जांपल था जो डिस्कशन, और ये और एक एग्जांपल है, ये डिस्कशन करना, इसके बाद क्वेश्चन स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, करे बात। हाँ सर, लंबा चली, चली गई क्लास पर कैसे करेंगे? रिवीजन करना तो रिवीजन ऐसे हो कि सब कुछ कवर हो जाए। सीए में तो मैं देख चुका हूँ यार, रिवीजन में डेरिवेटिव का रिवीजन दो घंटे में भी करवा सकता हूँ, कुछ स्पेशल नहीं है, लेकिन यार प्रॉब्लम वही है कि पूरी चीज़ें कवर नहीं हो पाती, और मैं चाहता हूँ कि रिवीजन में एटलीस्ट सारी चीज़ें कवर तो हो जाए, इसलिए टाइम ज़्यादा लगेगा। ठीक है, चलो जी, तो ये एग्जाम्पल भी इंपॉर्टेंट है, कुछ काम की चीज़ है इसमें। मैं ना यार एसी खरीदने का सोचा, तो दो एसी है, machine A air conditioner, machine B. Cost एक एयर कंडीशनर पचास हजार का और एक अस्सी हजार का है।
तो सर सस्ता वाला क्यों नहीं खरीद रहे हैं? बात सही है, सस्ता वाला खरीदते ना, दिक्कत क्या है? सस्ते वाले के साथ दो, एक तो सस्ता वाला दो साल ही चलेगा, अगर थोड़ा सा ज्यादा पैसा देते हो तो तीन साल चलेगा, ठीक। और क्या चीज है, एयर कंडीशनर सस्ता भी आता है तो सस्ता वाला खरीदने में दिक्कत क्या है? दिक्कत है क्योंकि किसी इसमें लिखा रहता फाइव स्टार वगैरह। सर मतलब क्या है? मतलब ये कि अगर मैं सस्ता वाला खरीदता हूं एयर कंडीशनर तो उसमें इलेक्ट्रिसिटी बिल ज्यादा आता है, रनिंग कॉस्ट, तो इस पे दस हजार रुपए पर एनम का खर्च है क्योंकि आपने सस्ता खरीदा, बिजली बिल, इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस। जबकि मशीन बी मैं खरीदता हूं, थोड़े से पैसे ज्यादा लगाता हूं पर हर साल के खर्चे कम हो जाते हैं। और उसके अलावा जब दो साल बाद बेचूंगा तो ये आठ हजार का बिकेगा, जबकि ये बीस हजार का बिकेगा। तो बताइए कौन सा, और कॉस्ट ऑफ कैपिटल है, कौन सा मशीन हमको खरीदना चाहिए? यहां आपको कैश इनफ्लो नहीं दिया रहेगा तो जो भी डिसीजन है वो आपको कैश आउटफ्लो के बेसिस पे देना, और कैश आउटफ्लो क्या होना चाहिए? कम होना चाहिए, ठीक। चलो बात करते हैं, कैश आउटफ्लो निकाल रहे हैं। एक तो आज कितना पैसा जा रहा, पचास हजार, और साथ में हर साल कितना जाएगा, दस दस हजार। कितने साल तक? दो साल तक, और दो साल का फैक्टर पंद्रह परसेंट के हिसाब से ले लीजिए। तो एक तो पचास हजार ये जा रहा है और दस हजार ये जा रहा है, पर आठ हजार मिल भी तो जाएगा। कब मिलेगा? सेकंड ईयर में बेच दोगे तो मिल जाएगा। तो सेकंड ईयर के फैक्टर से ये माइनस कर दिया, ये पैसा जा रहा पर ये मिल रहा है, जो मिल रहा है उसको मैंने माइनस कर दिया। तो नेट मेरे पास से कितना पैसा जा रहा है, six zero two one two. अगर मैं ये वाला एयर कंडीशनर खरीदता हूं तो मेरे जेब से टोटल मिलाकर जो पैसा जाएगा उसका प्रेजेंट वैल्यू है six zero two one two. Total मिलाकर कितने साल में? दो साल, दो साल यूज करूंगा। या फिर मैं मशीन बी खरीदता हूं तो शुरू में अस्सी हजार रुपए जाएगा, साथ में सात सात हजार रुपए तीन साल तक जाएगा तो उसका फैक्टर, पर कुछ पैसा मिल भी तो जाएगा, कितना मिलेगा? बीस हजार। तो यहां टोटल आ गया एट टू एट। तो देखा जाए अगर मैं इक्विवेलेंट नहीं करूं तो कौन सा एसी मेरे लिए अच्छा है? सर ये वाला सस्ता है ना यार, क्योंकि हमारा खर्चा तो इसमें कम है भाई, कैश आउटफ्लो तो कैश आउटफ्लो कम होना चाहिए ना। तो सर ये वाला अच्छा है, इसमें तो ज्यादा पैसा जा रहा है, लेकिन भाई साहब इसमें जो पैसा जा रहा है वो दो साल यूज कर रहे हो, इसमें जो पैसा जा रहा है वो तीन साल यूज कर रहे हो, तो कंपैरिजन कर ही नहीं सकते। हमको क्या करना पड़ेगा? एनुअल निकालना पड़ेगा, इक्विवेलेंट एनुअल कैश आउटफ्लो। तो कैश आउटफ्लो निकाल रहा हूं पर हर साल का निकाल रहा हूं।
काम करें। तो ये पैसा कितने साल में जा रहा है सर? ये पैसा जा रहा है ये, और डिवाइडेड बाय हमने फैक्टर से डिवाइड कर दिया 1.62, तो एनुअल निकल गया, एनुअल। इसको एनुअल कैपिटल चार्ज भी बोलते हैं, इंपॉर्टेंट शब्द है एनुअल कैपिटल चार्ज। मतलब मशीनरी खरीदने से मेरा एक्चुअल में equivalent annual annual capital charge है, मतलब एनुअल एक्सपेंसेस कितना पड़ा सर? इसमें पड़ रहा है 37031 ऑन एन एवरेज, और इसमें पड़ रहा है 36277, तो फिर उस हिसाब से तो यार इसमें पैसा कम लग रहा है, तो हमें कौन सा मशीन खरीदना चाहिए? मशीन भी खरीदना चाहिए। ठीक, ठीक है सर, बात खत्म। तो ये दो एग्जाम्पल है। अगर कैश इनफ्लो नहीं दिया तो कैश आउटफ्लो के बेसिस पे डिसीजन लेना पड़ेगा, और अगर लाइफ इक्वल नहीं है तो फिर उसको आपको इक्विवेलेंट एनुअल निकालना पड़ेगा। मेरे ख्याल से अब बात हो चुकी, अब क्वेश्चन ही स्टार्ट करेंगे। मेरे ख्याल से अब क्वेश्चन स्टार्ट हो जाएंगे। तो चलें क्वेश्चन स्टार्ट करें। ज्यादा क्वेश्चन नहीं है, बड़े मुश्किल से पाँच छह क्वेश्चन होंगे विथ सॉल्यूशन है। कौन से क्वेश्चन है ये? बेसिक्स के क्वेश्चन। एक बार वो क्वेश्चन कर लेते हैं तो हमारा जो है आज की क्लास खत्म करेंगे, और सेकेंड पार्ट में पूरा ही खींच दूंगा मैं पूरा, मतलब तीन घंटे की और लगेंगी, तीन घंटे में पूरा डिसीजन ट्री आपका, सर्टेनिटी इक्विवेलेंट वगैरह सब हो जाएगा। तो इसके क्वेश्चन एक बार बना लेते हैं, बात खत्म। ठीक है जी, चलो देखें पहला क्वेश्चन। सर ये कब आया था एग्जाम? दिसंबर 2017, 10 नंबर का क्वेश्चन। और मैंने कहा ना बेसिक्स से भी क्वेश्चन आए हैं, तो आप ये नहीं कह सकते कि बेसिक्स से क्वेश्चंस नहीं आते, आते हैं। तो क्या लिखा हुआ जरा क्वेश्चन एक बार रीड करूं क्या? यस। बोले पी लिमिटेड है, दो प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट का नाम है ए और बी, और दोनों में कितना पैसा लग रहा है? 60 लाख और 60 लाख। The project are mutually exclusive. Mutually exclusive का मतलब क्या होता है सर? सर अगर दोनों प्रोजेक्ट है तो दोनों का एनपीवी पॉजिटिव है तो, तो भी आप दोनों सेलेक्ट नहीं कर सकते, दोनों में से कोई एक ही सेलेक्ट करना है। प्रोजेक्ट ए की लाइफ कितने साल है? 4 साल, एंड बी की कितनी है? 3 साल। वो हो ये काम की बात है, एक 4 साल 3 साल। अगर एनपीवी भी निकाल लोगे तो एनपीवी के हिसाब से डिसीजन नहीं ले सकते, हमको क्या निकालना पड़ेगा? Equivalent annual NPV.
तो salvage value is zero for both the company. चलो ठीक है, अपना टर्मिनल वैल्यू का कोई चक्कर नहीं है। ये इंपॉर्टेंट है। डेप्रिसिएशन इज चार्ज यूनिफॉर्मली, मतलब SLM method for A over four years. ठीक है, मतलब प्रोजेक्ट ए का जो डेप्रिसिएशन निकालोगे ना सर, वो एसएलएम बेसिस पे निकाला जाएगा, मतलब साठ लाख डिवाइडेड बाय चार, साठ साठ डिवाइडेड बाय चार, सर पंद्रह लाख आ गया डेप्रिसिएशन। ठीक है, पंद्रह लाख डेप्रिसिएशन। टैक्स रेट है चालीस परसेंट, द हर्डल रेट। अच्छा बी के लिए क्या बोल रहा है? बी के लिए बोल रहा है कि साहब बी के लिए आप हंड्रेड परसेंट डेप्रिसिएशन चार्ज कर सकते हो फर्स्ट ईयर में ही। ये लाइन इंपॉर्टेंट है, इसको कैसे मैनेज करोगे बस यही। टैक्स रेट है चालीस परसेंट और हर्डल रेट का मतलब डिस्काउंटिंग रेट है पंद्रह percent. Cash flow before tax मतलब सी एफ बी टी दिया हुआ है, सी एफ बी दिया हुआ, तो सी एफ बी टी दिया तो सर सी एफ बी टी निकाल सकते हैं आप, वैसे भी कर सकते हैं, सी एफ बी टी निकाल कर एनपी में निकालना ए और बी। तो सी एफ ए टी सर निकालेंगे कैसे? सिंपल है यार, सी एफ बी टी दिया है। अगर मैं बात करूं प्रोजेक्ट ए की, मैं हर साल उसने अलग तरीके से कर रखा, उन्होंने भी सही कर रखा, उन्होंने अलग अलग। एक बात बता रहा हूं मैं आपको, सम, समझाने की कोशिश कर रहा हूं, ध्यान से ध्यान से समझना मेरी बात। सी एफ बी टी हम कैसे निकालें, आई सीएमए इंस्टीट्यूट ने कैसे कर रखा प्रेजेंटेशन, वो भी मैं करवाऊंगा। पहले ये बताओ कि हम कैसे निकालते हैं। सर हम ऐसे निकालते हैं, मैं इसी प्रोजेक्ट की बात करूंगा, प्रोजेक्ट ए की, एक ही साल की बात है, फर्स्ट ईयर की मैं बात करूंगा। सर सी एफ बी टी कितना है? तीस लाख। सर उसमें से हम माइनस करते हैं डेप्रिसिएशन जो आपने निकाला है, कितना निकाला था यार हमने डेप्रिसिएशन? पंद्रह लाख। तो सर जो आया वो आ गया पीबीटी कितना? पंद्रह लाख। फिर टैक्स निकालते और टैक्स का रेट कितना है? टैक्स का रेट है सर चालीस परसेंट। तो पंद्रह लाख का चालीस परसेंट कितना हो गया? छह लाख। और फिर सी एफ बी टी कैसे निकालते? सी एफ बी टी ये वन लेते हैं और इसको ले लेते हैं टू, तो जो आता है कैश फ्लो आफ्टर टैक्स आ गया, तीस में से छह गया, कितना आ गया? चौबीस। और उसने चौबीस ही निकाला, चौबीस ही निकालना, ऐसे ही हर साल का निकालोगे। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि इन्होंने और कैसे किया, आप सुनना ध्यान से, इसी को मैं कैसे निकाल रहा हूं।
मैं कहता हूं कि मैं सी एफ बी टी ले लेता हूं, सी एफ बी कितना, तीस, और टैक्स इसी में से माइनस कर देता हूं। सर इसमें थोड़ी टैक्स लगता भाई, कर तो लो आप। डेप्रिसिएशन माइनस नहीं कर रहा हूं, सीधा टैक्स माइनस कर रहा हूं। कितना परसेंट? सर चालीस परसेंट, तो तीस का चालीस परसेंट, चालीस ही है ना यार, तीस में से चालीस परसेंट मतलब बारह लाख माइनस किया तो अठारह लाख आ गए। सर ये क्या आया है? जो भी आया है, मैंने ये कैश इनफ्लो बिफोर टैक्स था तो उसको मैंने कैश इनफ्लो आफ्टर टैक्स कर दिया। और सर डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन की बात करो, अब डेप्रिसिएशन माइनस किया है कि नहीं किया? नहीं किया है। डेप्रिसिएशन है कितना? पंद्रह लाख, तो उस पर टैक्स सेविंग्स भी तो होगा। अब उसको मैं अलग से कंसीडर कर रहा हूं, मतलब मैं कर रहा हूं कि यार ये तो बिना डेप्रिसिएशन के है, इसके अलावा टैक्स सेविंग्स हो रहा है ऑन डेप्रिसिएशन। कितना है जी सर? पंद्रह लाख इंटू चालीस परसेंट, तो पंद्रह इंटू चालीस परसेंट छह लाख ये, तो ये भी पैसा आ रहा और ये टैक्स सेविंग और टोटल कितना आ गया? चौबीस लाख। एक ही बात है सर, ऐसा अगर हम आपके तरीके से करो तो कोई गुनाह नहीं है, कर सकते। इन्होंने कैसे कर रखा है? ऐसे कर। चलो देखिए टेबल देखते हैं एक बार। ये किसका प्रेजेंटेशन है? सीएमए का प्रेजेंटेशन है, तो भाई आप बिल्कुल उसी हिसाब से करो। पैसा कितना जा रहा है? साठ लाख आ रहा है, तीस पचपन साठ इस, इसी में से टैक्स हटा के लिखा कैश इनफ्लो आफ्टर टैक्स और टैक्सिंग ऑन डेप्रिसिएशन ऐड कर दिया, तो ये आ गया चौबीस, thirty nine, forty two, twenty one, salvage है नहीं है, मल्टीप्लाई कर दिया प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से, तो ये जो आया इसका नाम लिखा पीवीसीआई और उसमें से साठ माइनस कर दिया तो एनपीवी आ गया थर्टी पॉइंट इजी था। ऐसी किसकी बात कर रहा है? ऐसी बात कर रहा है वो इस प्रोजेक्ट। पैसा कितना जा रहा है? साठ, पैसा आ रहा है पच्चीस साठ, तीन ही साल का है, आफ्टर टैक्स लिया। याद रखना इस बार डेप्रिसिएशन जो है पूरा साठ लाख का साठ लाख, साठ लाख ही है ना, वो पहले साल में ही लगेगा, तो साठ लाख का tax saving into forty percent, twenty four lakh का फायदा पहले ही साल में, तो उसने इसको ऐड कर दिया, तो थर्टी नाइन थर्टी और प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दिया और जोड़ लिया तो ये आ गया, माइनस साठ किया तो ये आ गया ट्वेंटी सिक्स पॉइंट एट। तो इसमें प्रोजेक्ट बी में एनपीवी आया है ट्वेंटी सिक्स पॉइंट एट वन और प्रोजेक्ट ए में एनपीवी आया थर्टी पॉइंट जीरो वन। तो उस हिसाब से कौन सा प्रोजेक्ट अच्छा दिखाई दे रहा है? ये वाला।
लेकिन एक बात है, हमको इक्विवेलेंट तो निकालना पड़ेगा। क्या NPV is the NPV is the most appropriate measure for your decision? नहीं, अभी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि यार लाइफ अलग-अलग है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इक्विवेलेंट एनुअल एनपीवी निकालना पड़ेगा, और वही हमने किया है। ये जो भी एनपीवी आ रहा है उसने present value of cash inflow को डिवाइड किया, ठीक है। यहाँ देखना, यहाँ आईसीएआई का सजेस्टेड, सॉरी सीएमए का सजेस्टेड, मैं फिर से बोल रहा हूँ, उसने जो डिवाइड किया है वो present value of cash inflow की किया है, present value of cash inflow इसको डिवाइड किया है, और हम किसको डिवाइड करते हैं, हम एनपीवी को डिवाइड करते हैं। पर ठीक है, और इसने बोला भी एनपीवी is not appropriate, तो वहाँ उसने इक्वल एनुअल इनफ्लो को डिवाइड किया है। तो please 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 CA institute और सीएमए इंस्टीट्यूट में एक कॉन्फ्लिक्ट अब मुझे यहाँ से समझ में आया। हालाँकि जब मैंने रिवीजन करवाया, मेरी बात समझो, जब रिवीजन करवाया तो मैंने कहा यार एनपीवी को आप इक्विवेलेंट कर लेना, क्योंकि ऐसे ही किया जाता है। पर सीएमए इंस्टीट्यूट ने इस क्वेश्चन में, आगे और भी क्वेश्चन हो गए तो हमको समझ में जाएगा, इस क्वेश्चन में जो कैश इनफ्लो है ना उसको इक्विवेलेंट किया और उसके हिसाब से डिसाइड किया। तो आप ऐसे कर लेना। हालाँकि अगर ये जो कैश आउटफ्लो 60 होता और किसी में 75 होता तो ये अप्रोप्रिएट तरीका नहीं है, पर ठीक जैसा किया वो करेंगे, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। इसमें कुछ नई चीज मिली हमको यहाँ कि ऐसे करना है। चलो क्वेश्चन नंबर 2, आसान क्वेश्चन है, कुछ स्पेशल होगा तो बात करेंगे, नहीं तो आगे निकलेंगे। कब आया था ये क्वेश्चन? 10 नंबर का आया हुआ था दिसंबर 2013 में, ठीक है। पढ़े क्या लिखा है? लिखा है company is considering purchase of new machine, और कितने की मशीन खरीद रहे हैं सर? 8 लाख। 8 लाख की आज मशीन खरीद। लाइफ कितना है? 10 साल, ठीक है। This machine will generate additional sales 4 lakh. It mean sir सीधी सी बात बोलो कि 4 लाख रुपए का सेल्स होगा, यस एक्स्ट्रा सेल्स, ठीक है। While increase cost of maintenance will be 1 lakh, मतलब सर एक्स्ट्रा जो सीएफबीटी आ रहा है वो 3 लाख आ रहा है। सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट वगैरह माइनस करेंगे तो कुछ बताया नहीं है, तो सर 3 लाख एक्स्ट्रा पैसा आ रहा है अभी तक, ये बात समझ। डेप्रिसिएशन का मेथड है एसएलएम, सेल्वेज वैल्यू है नहीं है, 10 साल लाइफ है, कॉस्ट ऑफ कैपिटल है 12% और टैक्स का रेट है 40। सबसे पहले एनुअल कैश फ्लो निकालना है, 3 लाख में से डेप्रिसिएशन वगैरह, मतलब सर सीएफईटी निकालना होगा।
सीएफएटी निकाले क्या? तो कैसे निकाला? चार लाख में से एक लाख रुपए माइनस किया तो कितना आ गया यार? तीन लाख। सर तीन लाख को एबीडीटी बोला है, ठीक है, सीएफबीटी बोल दो, earning before depreciation and tax बोल दो, वो आप कोई दिक्कत नहीं है। डेप्रिसिएशन माइनस किया आठ लाख डिवाइडेड बाय दस अस्सी हजार, तो ये आ गया अर्निंग बिफोर टैक्स, उसमें से टैक्स माइनस किया तो earning after tax, depreciation add किया तो ये आ गया मेरा सी एफ बी टी या एनुअल कैश फ्लो। कितना आया? दो लाख बारह हजार। और ये दो लाख बारह हजार जो आएगा ये कितने साल तक आने वाला? आठ साल तक। डिस्काउंटिंग बारह परसेंट से करना तो बारह परसेंट का फैक्टर दिया five point six five one, तो सीधा आ गया दो लाख बारह हजार। तो ये आ गया मेरा पीवीसीआई, आठ लाख माइनस किया तो एनपीवी आ गया, और एनपीवी पूछा था तो एनपीवी पहले मैं एनपीवी पूछा, पहला ये निकाल लिया, दूसरा एनपीवी, तीसरा pay back period. Pay back period फॉर्मूले से भी निकल सकता है। पे बैक पीरियड हमारा फॉर्मूले के अलावा, फॉर्मूले के अलावा सुनना ध्यान से, हम जैसा कर रहे हैं वैसे कर लेना तो भी आंसर आ जाएगा, पे बैक पीरियड का आंसर आ जाएगा। फॉर्मूला ये तो यार हर साल का कैश फ्लो एक जैसा है यार, दो लाख बारह हजार, दो लाख बारह हजार, तो सीधा सीधा फॉर्मूले से निकल जाएगा ना sir. Yes, three point seven seven years. तो पे बैक पीरियड में कोई दिक्कत है क्या? नहीं। अब बात करते सबसे important internal rate of return. Internal rate of return मतलब ऐसा डिस्काउंटिंग रेट जिस पर एनपीवी जीरो, हाँ सर एनपीवी जीरो, या फिर जिस पे PVCI is equal to PVCO. अब सुनना ध्यान से मैं कैसे करूं। आज पैसा कितना जा रहा है सर? आठ लाख आज जा रहा है, और कितना आ रहा है हर साल, कितना आ रहा है? तो सर ये आ रहा है हमारा दो लाख बारह हजार। अगर उसको मैं मल्टीप्लाई कर दूं प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर, कितना परसेंटेज का मुझको नहीं मालूम, पर ईयर आठ है, तो क्या ये फैक्टर मिल जाएगा? हाँ, क्योंकि टेबल दिया इसलिए मैं बात कर रहा हूं। तो मैं क्या कर सकता हूं, आठ लाख डिवाइडेड बाय दो लाख बारह हजार, तो ये आ गया three point seven seven three. ओहो, three point seven seven three इन दोनों के बीच का होगा। तो ऐसे ही इन फैक्टर को यूज करके भी कर सकते हो, या फिर भाई, भाई सुनो सुनो सुनो, एनपीवी निकालो। ठीक है सर, एनपीवी निकाल रहा है। डिस्काउंटिंग रेट क्या पहले दस परसेंट लेंगे? नहीं, डिस्काउंटिंग रेट एक बार तेईस परसेंट लेना, एक बार चौबीस परसेंट लेना, और आईआरआर इन दोनों के बीच का ही होगा।
दिया है तो जबरदस्ती दिमाग मत चलाना, एक बार तेईस परसेंट लेना, एक बार चौबीस परसेंट लेना, आंसर आ जाएगा। उसने वो ना करके उसने फैक्टर लिया, उसने फेक पे बैक पीरियड निकाला। फेक पे पे बैक पीरियड होता क्या है? कुछ नहीं है भाई, फेक पे बैक पीरियड यही है, दिस डिवाइडेड बाय दिस करोगे तो वही तो आ रहा पे बैक पीरियड। आप बस उसको हम क्या नाम दे रहे हैं यहाँ, पे बैक पीरियड। अल्टीमेटली हम प्रेजेंट वैल्यू एनुइटी फैक्टर निकाल रहे हैं। तो फिर हमने निकाला तो ये आ गया 3.77 और फिर उसके हिसाब से हमने ये निकाला और इंटरपोलेट किया, आंसर आ गया। आपको आईआरआर निकालना आता, आप तेईस परसेंट से एनपीवी निकालो, चौबीस परसेंट निकालो, आना आंसर। ठीक, मशीन खरीदे कि नहीं खरीदे डिसीजन किसके बेसिस पे लोगे, एनपीवी। एनपीवी पॉजिटिव है तो खरीद लेंगे, हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री, अच्छा क्वेश्चन है, सीरियसली बहुत अच्छा क्वेश्चन है। पढ़े सर, <clears throat> ऐसा कोई रिवीजन हुआ कि एक घंटे में आपको कैपिटल बजटिंग खत्म कर देना चाहिए था तो मानते कि रिवीजन है, भैया नहीं हो पाए, मुझसे नहीं होगा। करें तो ढंग से करें, नहीं तो क्या मतलब। Relax limited high quality running to management of company computerise करना चाहते, company ordering inventory and billing procedure. ठीक है, it means वो कंप्यूटराइज करना चाहते हैं। ठीक है, तो कंप्यूटराइज करने से आपका फायदा क्या बोले, जो 10 क्लर्क है ना उसको हम हटा देंगे और एक एक क्लर्क की सैलरी है साठ हजार, तो उस हिसाब से सर हमारा छह लाख रुपए तो ये बचेगा। दस क्लर्क को हटा, कंप्यूटराइज कर रहे हो सर। उसके अलावा बत्तीस हजार रुपए बचेगा। क्यों? क्योंकि कंप्यूटर से काम हो रहा तो जो प्रोडक्शन में डिले हो रहा था रॉ मटेरियल की वजह से वो नहीं होगा। चलो तो बत्तीस हजार रुपए ये भी हमारा सेविंग हो जाएगा। इसके अलावा फोर्टी एट थाउजेंड और बचेगा क्योंकि इन्वेंट्री स्टॉक आउट का प्रॉब्लम खत्म हो जाएगा। क्यों? क्योंकि कंप्यूटर से काम हो रहा है। तो सर उसके अलावा फोर्टी एट थाउजेंड हमारा ये भी बचेगा और टाइम पर बिल तैयार हो जाएगा, उसकी वजह से हमारा बारह हजार रुपए का ये भी फायदा है। तो टोटल मिलाकर हमारा इतने का फायदा है। कितना हो रहा है टोटल देखोगे, छह लाख प्लस बारह हजार plus thirty two thousand plus forty eight, तो total six lakh ninety two thousand का प्रॉफिट है अगर देखा जाए तो। Six lakh ninety two thousand दिख रहा होगा आपको, बड़ा कर दूं।
ठीक, लेकिन सर उसके लिए कंप्यूटर खरीदना भी तो पड़ेगा। यस, बताओ कंप्यूटर कितने का आएगा? आठ लाख, और इंस्टॉलेशन का खर्चा दो लाख, तो टोटल कंप्यूटर कितने का पड़ेगा मुझको? दस लाख। ठीक है, और इसको डेप्रिसिएशन कौन सी मेथड से करोगे? एसएलएम, और बुक सैलवेज वैल्यू कितना है? जीरो। पर कंप्यूटर खरीदोगे कितना बचा तो लेंगे, लेकिन भाई कंप्यूटर चलाएगा कौन? तो बोले कंप्यूटर चलाने के लिए हमें एक दो कंप्यूटर स्पेशलिस्ट की जरूरत पड़ेगी, जिसको हमको एक लाख साठ हजार सैलरी देना, मतलब सैलरी का तीन लाख बीस हजार एक्स्ट्रा लगेगा, साथ में मेंटेनेंस का फोर्टी एट थाउजेंड एक्स्ट्रा लगेगा। मतलब नो डाउट इतना बचाओगे हर साल, पर इतना एक्स्ट्रा लग भी तो जाएगा। डिस्काउंटिंग रेट है दस परसेंट, टैक्स रेट है चालीस परसेंट और एनुइटी फैक्टर दे रखा है। सबसे पहले बोल रहा है प्रोजेक्ट का इनिशियल नेट कैश आउटले बताइए। इनिशियल का मतलब आज कितना पैसा जाएगा ये बताओ, तो सर आज तो दस लाख रुपए जाएगा। उसके बाद ऑपरेटिंग कैश फ्लो बताइए, मतलब हर साल कितना बचा लोगे। तो बस इनको जोड़ा था तो आ गया था हमारा सिक्स लाख नाइन्टी टू। इसमें से माइनस करेंगे कंप्यूटर स्पेशलिस्ट का सैलरी और मेंटेनेंस, और डेप्रिसिएशन भी माइनस कर देंगे। ठीक है, तो ये आ गया प्रॉफिट बिफोर टैक्स। फिर टैक्स माइनस करेंगे तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आ गया, डेप्रिसिएशन एड बैक कर देंगे तो ये आ गया मेरा सी एफ ए टी। ठीक है, अब मांग क्या रहा है सर? मांग रहा है पे बैक पीरियड। हद हो गई, पे बैक पीरियड। बोलो दस लाख रुपए लगा रहे हो आज, और हर साल कितना आएगा? Two seventy four four hundred. तो दस lakh divided by two seventy four four hundred, तो पे बैक पीरियड आ गया three point six four four years. फॉर्मूले से करो, ये टाइम पास कर रखा आईसीए, हमें जरूरत नहीं। थ्री पॉइंट सिक्स फोर पता नहीं कैसे निकला। Two seventy four four hundred कितना लगाया? दस लाख, तो सीधा सीधा तो निकल जाएगा यार, क्यों टाइम पास। सही है ना यार, दस lakh divided by two seven four double four double three point six four four years. ठीक, और क्या मांगा होगा? एनपीवी मांगा होगा, वो तो हो ही जाएगा। दस लाख जा रहा है और इतना आ रहा, एनपीवी आ गया चालीस हजार दो सौ पचास, क्योंकि एनपीवी पॉजिटिव है तो प्रोजेक्ट कर लेना चाहिए। अच्छा क्वेश्चन कब आया था यार? सर ये जून दो हज़ार चौदह में आया था। कितने नंबर का आया था? दस नंबर।
आगे चले, क्वेश्चन नंबर फोर, अच्छा क्वेश्चन है ये भी, एग्जाम में आया था दिसंबर दो हज़ार पंद्रह। थियोरेटिकल ज़्यादा क्वेश्चन है, प्रैक्टिकल कम है, पर एक बार डिस्कस कर लेते हैं क्या। A company is considering which of दो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव प्रपोजल है, दो म्यूचुअली मतलब दोनों में से कोई एक सेलेक्ट करना। फाइनेंस डायरेक्टर प्रोजेक्ट है हायर एनपीवी, बोले एनपीवी जिसका हायर है ना उसको एक्सेप्ट कर लेंगे। वही मैनेजिंग डायरेक्टर बोलता नहीं नहीं भाई आईआरआर के हिसाब से डिसाइड करेंगे। अलग लड़ाई चल रही है, एक बोल रहा है जिसका एनपीवी ज्यादा है उसको एक्सेप्ट करेंगे और दूसरा बोल रहा है जिसका आईआरआर ज्यादा है उसको एक्सेप्ट करेंगे। आईआरआर में मालूम है एक समस्या होती है, री इन्वेस्टमेंट रेट एजम्पशन। सर ये क्या होता है, इसको तो मैं क्लास में दीजिए तो ऐसे समझाना मुश्किल है। आईआरआर का जो एजम्पशन है वो इलॉजिकली है कि यार जो भी जो इंटरमीडिएरी कैश फ्लो आता है ना उसको हम जो री इन्वेस्ट करते हैं वो उसी रेट पे करते हैं, जो कि गलत है। इसी की वजह से कॉन्सेप्ट आता है मॉडिफाइड आईआर। सर प्लीज समझाओ ना। यहाँ तो अभी तो नहीं समझा सकता, अभी तो मैं थक गया हूँ, तो एक काम करूंगा अगले पार्ट में हो सकता है अगर टाइम मिलेगा तो मैं मॉडिफाइड आईआरआर समझाने की कोशिश करूंगा, नहीं तो क्लास में तो मैंने करवाई। खैर अभी मतलब नहीं है, अभी काम के लिए। कोई कहता है एनपीवी अच्छा, कोई कहता है आईआरआर अच्छा, और सारी चीजें बता दिया। कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितना परसेंट लेना, दस परसेंट। अब ध्यान से देखना तो दिक्कत, प्रोजेक्ट ए में एक्स में पैसा लग रहा है टू हंड्रेड और आ रहा है thirty five, eighty, ninety, seventy five, twenty, मतलब लगभग हर साल बराबर बराबर। प्रोजेक्ट वाई में देखना टू हंड्रेड लग रहा है, पहले साल लमसम में आ गए दो सौ अठारह, वाओ, शुरू में ही एक साथ आ गए, तो और, और क्या चाहिए जिंदगी में। तो जो दो सौ अठारह आया उसका करोगे क्या, उसको कहीं लगाओगे ना यार, और फिर कम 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 कम, ठीक है। तो एनपीवी निकालना, मेरे ख्याल से एनपीवी निकालने में कोई समस्या नहीं होगी, एनपीवी तो आप आसानी से निकाल। डिस्काउंटिंग रेट कितना लेना, दस परसेंट, और एनपीवी निकाल लिया, और एनपीवी कितना आ गया ट्वेंटी नाइन पॉइंट वन, और उससे भी एनपीवी निकाल लिया होगा, और एनपीवी कितना आया एटीन पॉइंट सिक्स सेवन। तो इसके हिसाब से कौन सा प्रोजेक्ट अच्छा है, ये वाला जिसका एनपीवी ज्यादा है। दूसरा क्या बोल रहा है, which project do you think will have a higher IRR. बोले आईआरआर किसमें हायर आएगा ये बताओ। वैसे तो आईआरआर निकालना चाहिए तभी मजा आएगा। सीएमए इंस्टीट्यूट ने नहीं निकाला, जबकि सीए में हम आईआरआर निकालते, पर फिर भी जिसमें पैसा ना एक साथ आएगा और जल्दी आ जाता, जल्दी दो सौ अठारह, उसमें आईआरआर ज्यादा आता है।
निकालोगे तो पता लगेगा, पर फिर भी मैं बोल रहा हूं कि इसमें प्रोजेक्ट वाई में आईआरआर जल्दी आए, ज्यादा आएगा। उसकी वजह क्या है मालूम है? लमसम एक साथ पहले ही मिल गया है, और जो पहले मिल गया होता ना उसको हम री इन्वेस्टमेंट कर देते हैं, तो नो डाउट इसमें आईआरआर ज्यादा है। कॉन्फ्लिक्ट आ गया, किसी में एनपीवी ज्यादा, किसी में आईआरआर ज्यादा। और कॉन्फ्लिक्ट की वजह क्या होती है? Uneven cash flow, cash flow अलग अलग है, इसलिए कॉन्फ्लिक्ट आ जाता है। दूसरा री इन्वेस्टमेंट रेट थ्योरेटिकल, तो आईआरआर किस कौन से प्रोजेक्ट में ज्यादा आएगा? वाई में। दूसरा एनपीवी और आईआरआर के रैंकिंग में किसी में देखो एनपीवी के हिसाब से कौन सा अच्छा एक्स, आईआरआर के हिसाब से कौन सा अच्छा वाई, तो इस रैंकिंग में अलग अलग है, कॉन्फ्लिक्ट आया, इसकी वजह क्या है? उसकी वजह है कैश फ्लो। कैश फ्लो इसमें इवन है, मतलब बराबर बराबर, इसमें अनइवन है, कैश फ्लो की वजह से अंतर आ जाता है। ठीक है, कौन सा प्रोजेक्ट सेलेक्ट करोगे, कौन सा प्रोजेक्ट सेलेक्ट करोगे? अगर मैं सीधी सी बात करूं कि एनपीवी के बेसिस पे, तो प्रोजेक्ट एनपीवी के बेसिस पे ही सेलेक्ट करना चाहिए, प्रोजेक्ट एक्स कर लेना चाहिए। पर आपके जो सीएमए इंस्टीट्यूट है उन्होंने कुछ और कहानी लिखी है। उन्होंने कहा कि यार अगर हमारे पास ये जो पैसा मिलेगा, अगर हमको ऐसा लग रहा कि हमको पूरे पांच साल चलाना है लास्ट तक, तो फिर बोले प्रोजेक्ट एक्स अच्छा। बोले पर अगर पांच साल नहीं चलाना है तो बीच में अगर हमारे पास कुछ इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी है बहुत बड़ी वाली, तो अभी पैसा मिल जाएगा तो अच्छा, ऐसी कहानी लिख रखा है, तो वो आप कर लीजिएगा, वो आप manage. Question number five, question number five, question number five कब आया था? सॉरी, दिसंबर 2014 में आया था। दस नंबर का क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है, कवर करवा रखा हूं आप लोगों को, ठीक पढ़े कुछ नहीं है, टाइम पास क्वेश्चन है। मशीन लगाना है, मशीन वन, मशीन टू, इसमें एक लाख रुपए लग रहा है, इसमें अस्सी हजार रुपए लग रहा है, और साथ में ऑपरेटिंग कॉस्ट है दस साल का खर्च, और इसमें अस्सी हजार लग रहा है, और ये सिर्फ और सिर्फ छह साल चलेगी, ठीक है। मतलब यार इनफ्लो नहीं दिया तो कैश आउटफ्लो के बेसिस पे डिसीजन लोगे। पहले नंबर पे डिस्काउंटिंग और सैल्वेज भी दिया, पंद्रह हजार माइनस कर देंगे और इसमें दस हजार माइनस कर देंगे। डिस्काउंटिंग रेट है पंद्रह percent. You can assume technically both the machine are equally useful, ठीक है भाई। सबसे पहले बोला what is the present value of cost for machine I, machine I का प्रेजेंट वैल्यू बताइए, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ कैश आउटफ्लो। तो सुनो, एक लाख बीस हजार तीन साल का फैक्टर, पच्चीस हजार और तीन साल का, और ये चार साल का, तो ऐसे अलग अलग लेना पड़ेगा, चाहो तो एक साथ कर लो। फैक्टर देखो, फैक्टर मुझे present value of cash outflow निकालना है बस।
अब मुझे नहीं मालूम ये तीसरे साल का फैक्टर है, ये चौथे साल का, कि ये क्या किस तरह से दे रखा है, ये समझ में आ नहीं रहा। तीसरा चौथा मतलब तीन साल, पहला से तीन फिर चार दे रखा है, तो चार कौन सा दिया होगा, ये थोड़ा सा टेक्निकल है। तो यार हम हर साल का अलग अलग प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से कर देते ना, टेंशन नहीं खत्म कर। तो देखो उन्होंने कैसे किया, उन्होंने भी वैसे किया, हमको क्यों दिया दिया था टाइम पास के लिए, उन्होंने फैक्टर यूज नहीं किया सिस्टम में। हर साल कितना पैसा जाएगा, बीस हजार, बीस हजार, बीस हजार, फिर ये तीस हजार, उसको फैक्टर से मल्टीप्लाई किया और ये निकाला। ठीक है, पहले मैं वन की बात कर रहा हूँ, और साथ में इसके अलावा एक लाख रुपए और जा रहा है, तो टोटल कॉस्ट कितना आया, दो लाख बीस हजार दो सौ पच्चीस। ये है प्रेजेंट वैल्यू ऑफ कैश। ऐसे इस मशीन की बात करो, मल्टीप्लाई किया और लास्ट में अस्सी हजार जोड़ दिया, तो ये आ गया वन नाइनटी वन, ये आ गया present value of cash outflow दोनों मशीन का। तो ये वाला काम हो गया हमारा, ये वाला भी काम। हालांकि इसमें लाइफ कितने साल है, दस साल, इसमें लाइफ कितने साल है, छह साल। तो अब वो एनुअल कैपिटल चार्ज मांग रहा, मतलब इक्विवेलेंट मांग रहा, इक्विवेलेंट आता है फैक्टर से डिवाइड कर देते हैं, तो यहाँ फैक्टर से डिवाइड कर देते, ये फैक्टर से डिवाइड किया। अच्छा सैल्वेज भी तो माइनस करना होता है, सैल्वेज सैल्वेज माइनस किया और उसके बाद फैक्टर से डिवाइड किया और इसको नाम दिया एनुअल कैपिटल चार्जेस। जैसा हम कर रहे थे ना इक्विवेलेंट, हम क्या करते थे, हम इसको नाम देते थे इक्विवेलेंट एनुअल पीवीसीओ, वही काम किया। और जिसमें कम है वो हमारे लिए अच्छा है, तो आराम से काम हो जाएगा। इसमें मुझे नहीं लगता कि ज्यादा कुछ समझाना। इसके अलावा सर, इसके अलावा ये वाला क्वेश्चन होमवर्क है, प्लीज देख लेना। अब इस पर मैं ज़्यादा डिस्कस नहीं कर सकता। जून 2016 में आया था, छः ही नंबर का आया था, सॉल्यूशन आपके पास में। आज की क्लास ओवर कर रहा हूँ। कैपिटल बजटिंग का जो बेसिक्स है वो पूरी तरह से खत्म कर दिया और मैं जानता था कि उसी में टाइम लगेगा। कल का क्या टारगेट है? रिप्लेसमेंट, रिस्क एंड अनसर्टेनिटी। मेरे ख्याल से कल कल मैं कल मैं कैपिटल बजटिंग खत्म कर दूंगा, मुझे ऐसा लग रहा है। विथ सुनो, एक भी क्वेश्चन एग्जाम्पल जरूर मैं अपने हिसाब से करवा रहा हूं, एक भी क्वेश्चन इधर उधर का नहीं ले रहा हूं, सिर्फ और सिर्फ आपके एग्जाम के ही क्वेश्चन ले रहा हूं और आपके एग्जाम में कैसे किया गया वो आपके साथ साथ लेते हैं। ठीक है जी, सो मच। कैपिटल बजटिंग थोड़ा सा लेट से आया, इसके लिए सॉरी, पर बहुत मेहनत करनी पड़ रही है एक्चुअली, मेरे पास आपके नोट्स नहीं है ना, इस वजह से। कल भी कैपिटल बजटिंग हुआ, लीजिंग भी आएगा, चिंता मत करो, लीजिंग भी आएगा, अब भी आएगा। कल कैपिटल बजटिंग होगा, कैपिटल बजटिंग के अगले दिन लीजिंग आएगा।
अब मुझे नहीं मालूम कि कैपिटल बजटिंग अगली क्लास में जो कल की क्लास होने वाली है उसमें कितना कवर हो पाता हूँ। एक आध टॉपिक लगेगा तो फिर पार्ट नंबर थ्री डालना पड़ेगा, पर कोशिश करूँ कि पार्ट नंबर टू में ही खत्म कर। पर क्वेश्चंस, एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं रहेगा जो मैं छोड़, मतलब जो एग्जाम में आए हुआ ना वो वाला क्वेश्चन का। ठीक है, thank you so much, bye bye.